कि बीवी नहीं मिखाल से तीन-दस के आसका साइन होगा, तीन-दस में स्टार्ट रना पढ़ रख, तो चार्ज दसने पुछ रहा हूं कि कि इतने स्वेशन में हमारे सेशन में जोड़ चुके हैं, उन चार्ज दसने रिक्वेस्ट है, डिकार तो विडियो लाइक करो, और अ कि हमारे समीजान में यहाद देता है, तो आज करें टॉपिक है, आपको दिखना होगा, आज का टॉपिक है, हौली करें, तो और बच्चे को जोइन करने तो, तो मैं फड़ा एक स्वेशन करोगा कि आज क्वेस्ट कुछन में हम क्या कुछन पूछने वाले हैं, कापी easy question हो पूछने वाले हैं, और पुढ़े रूप से रेविक्षिन बताऊंगा, लेकिन हम उसे फ़ल में चाहता हूँ कि और भी students, जो इस quiz competition, online quiz competition पर इतना चाहते हैं, वो जब जलती हमारा live session join जोई देता है, सभी को गुड़ाप करनूँ, जोगे हमें, 11, 11 students जोट चुके हैं, 11 students से request है, पहले तो ये like, ये like करो, video को like करो, और पटावा तक ने, what's the stories, Instagram stories, Facebook posts, सब कुछ आणारा हम चाहते, जाद से जादा students हमारा live session join करें, काफी interesting and काफी simple results होने वाल है, और मैं पूड़िटर में ये भी बता रूबा, कि आज जो उसे क्या अवर्ड मिलने वाल है, फ्रॉम क्यान पंच, सो ये हमारा daily कर रहेगा, every day at 2 p.m. we will come live on our YouTube channel and we will ask one interesting puzzle to all our viewers and जो भी puzzle का answer, सब से पहले देगा, मैं पिर से repeat कर दूँ, जो भी हमारी puzzle का answer, सब से पहले देगा, वो होगा हमारे daily quiz challenge का winner, So, जादा सा बचे इस session को join करें, मैं चांसे request करता हूं, फुष्णा चांपा कि अब कितने student join कर चुकिया हमारे session को, 20, so 20 students जोड चुकिया हमारे life quiz challenge में, फिर से उन 20 students request है, कि सब से कले तो लिक तो लाइक करूं, कि कि आप new to our channel, subscribe करूं and share करूं, So, अब आई है हम खोड़ा सा competition, start करते हैं, so topic of the day, polygon, अचा कितनों को polygon, कितनों ने polygon पढ़ा हुआ है, so polygon को हिंदी में कहते हैं, बहुगुज, अब फुरा स्क्राइश करें रहता है, polygon क्या वाता है, polygon is a closed figure, which is only made up of line segment, हिंदी में बहुगुज, बहुज होता है, बहुगुज होता है, बहुगुज होत बहुगुच होता है, बहुगुज होता है, कितनी स Button कらい अधि, होता है सब्सक्राइब करना है अगली स्लाइड आएगी आपके स्क्राइब करना है जैसे कोशन आएगा आपको कमेंट करना है करना है जैसे को पिद्ध करना है जैसे में पड़ा प्लीज चेसरी टाइब करना है जो कि उसका अंसर आपको क्लास प्लीज पठा हो रहा है और पॉलिगन के तेशारे टाइट होते हैं सो मैं बता रहा था आपको कि बहुत बंद आकृती जो सिर्फट से बनी हो उसे पॉलिगन कहते हैं कि मैं कुछ एक्जांपस उता रहेता हूं आपको जैसे प्राइंगल जो त्रिभूज होता है वह फॉलिगन है चत्रभूज कर दिया हमें आज का फॉलिगन है वह दो बजे स्टार्ट करना था लेकिन हमने स्टार्ट किया फीपजे अच्छा हां आपसब एक और चीज जाना चाते हैं कि आज जो क्विल्ज जीतेगा उसे क्या प्राइस बिलेवाए तो अब हैं करने चारा वह चीज अनांस तो आज क सबसे बिलन होंगे वो कंटेस्टेंट जिसका आंसर सबसे पहले आएगा हमारे स्क्रीन पे उसको मिलेगा 100 रुपीज इन और हर पीटियम वालेट हम डाइक ग्यांकूर्स के तरफ से उन्हें 100 रुपीज प्रांसर करेंगे अगर वो आज इस कोश्यों का सही जवाब रिख सब्सक्राइब और यह साथ प्रोसेस सब्सक्राइब आपको अभी जवाब देना है जब हम लाइव में दोरिंगा लाइव सेशन जो सबसे पहले आंसर आएगा जिसके जिसके जर्चें आज कि हमारे पूजा पारवाज चांसर प्रजाना और मैठोपमी तो आए बहुत ही सब्सक्राइब आपको यह पता मचेवी पैंटेलन क्या होता है और लाइव स्मेटरी क्या होती है आपको अब मुझे कोमेंट चेक्शन बताया है इस कोशन का आंसर जो भी सबसे पहले इस कोशन का आंसर कोमेंट चेक्शन में लिखेगा वो हो जाएगा आज के ज्यानकुज डेली को इस कॉंपेटिशन गाविनर आपको क्या करना है कोमेंट सेक्शन में अंसर बताने हैं बहुत सारे आंज़ाएं किसी ने दस बोला है इस क्यों सद बला है किसीने चार किसने पाँच किसीने फे प्रिंस्ने पर पोनच जोया आपकी आंसर로 है कि आप डाने क्वेट जो नक्री में पानशे कोमेंट स्फेक्शन भी सेखने का आंसर पर तो कोशन है specific है तो अब अब आते हैं इस कोश्चन के आंसर के फिर से कुश्चन रिपीट करता हूं विवर्स के लिए जो अभी हमार साथ जोड़े है और इस कोश्चन का आंसर जिसने दिया है मैं चांस से रिक्वेश्च करूंगा कि वो मुझे बताएं कि कि इस इस कोश्चन का जो तरफ आंसर वह फाइल जिसने स्टुट्ट ने कमें चैश्चन में सबसे पहले लिखा और सबसे पहले लिखा और अधा इस अखिलेश्च कि अधिलेश्च ने सबसे पहले कमें चैश्चन में आँसर लिखा है और अधिलेश्च होते हैं हमारे आज के यांतों डेले को इस कोश्चन के बिनर मैं चांप चांस से रिपेस्ट करूंगा कि एक साइट थोड़ा आगे कर दें कि अधिलेश्च ने अधिलेश्च ने जो है इसके पांच नाइस मेट्री यह तो अधिलेश्च ने जो इसको तो दो अधिलेश्च नियुक्ति वसकती है मतलब बेश्र क्यों बीड़ा ब्राहरा करना है मैंने जो ने बुछ था था तो ने वह यह राइंगल पेंटानें पांच भूजाएं लाप से बरावर हो तो जो पर बिच्ट ने घिकर को दो बराबर इस्तों में तो यह होगे यह रहें ओपर यह जिसने इस पैंटाने पां सबस्क्राइब आपको दो प्राव बाटिया यहां इन स्मेट्री यह हो गई यह घो गई और आक आपाट्स अज नंबर प्लाइब ऑजनाइध कि रेगुलर पोलिगर इस एक वयर नंबर ऑप साइड्स पोलिगर की जितनी साइड तोब तो यहां से मैट्री होंगी तो काफी सिर्फ लेक्ष था और उम्हीर करता हूँ कि आप सब भी को काफी मज़ा आया आप तक मज़ा आया आप सुरिय आपके लिए आजगा विज्ट जिसका नाम ने दिया है ज्यानोपीडिया एवरी देवी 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 कुछ गलिचेस के कारे हैं कभी-कभी ट्राफिक के कारण क्योंकि आना पड़ता है ना मजीरों देवी से फुड़ा गड़ेट हो जाते हैं आज अएक हम एक 2.5 के स्टार्ट आना था लेकिन आज भी हम 30-40 मिनिट लेट हैं आज इसाल पर दिलेग आज तोफिक है वह एट दिल्जिती रोड जिसने भी बन से लेकिट तक का दिल्जिती रोड पढ़ा हुआ है वह यह पजल आज का पुशिट बहुत इसली सॉल पर सकता है बढ़ रिर्मा पर उस कॉमन सेंस खीक है सब चांसे रिवेश्ट करोंगा तो इतने स्टुडेंट हमारे अभी लाइट सेशन में जोड़ चुके हैं सबसे पहले कि लाइट करोंगी आज अब तक 30 शुड्न जोब नहीं करेंगे वार्ट स्टार्ट हम और मारे सेशन में जब किया तो एक थाप्रीट से पार्सटि दिया तो आफ च्टिस विर दिए भी चैनल को प्रीशे है अफिर्स युद्स जो जो दिनर थे हमारे आपक्षिश को अखिलेश तो तो पिर से अखिलेश को चाड़ैस और अखिलेश का रिवाइश का डिवार्ड उने आज में आज इन जा है आपको किया गिलेश ऑगए टियाकुल्टू है कि अलब लटा इकले लाइक जरोगे लाइक नौटू है यह पितने लिएकल प्रवडियों करते हैं जाणा आर और को ना कियाँ अगल्टू जहते हैं आज के क्विस का हमारा टॉपिक है वह है तिर्विजी रूज आपने सब्सक्राइब कि नुबर 2 से लुटा है 3 बाटने से कब होता है 4-5 से बाटने खोटा है 6-7-8-9-10-11 नुबर 10 अब कर पदा हिरा और उतनी ही नौलिफ रिक्वाइब है सब्सक्राइबर की तरफ से रिक्वस्ट है कि प्रोसिडियोर बता दिया जाए कि आंसर कैसे देना है अब यह जो आपके दिखा हुआ है कि टॉपिक 12 जैन 2022 डिविजिटी रूट जो नेक्स लाइड आएगी उसमें होगा आपके लिए कोश्ट्ट इसे मैं रिडाउट करूँदा आपका टाइम स्टाट जाएगा आपको वो कोश्ट्ट को सॉल्ब करना है जर्च करना है और आप यह जर्च करना है और आप बढ़र आप पर दमारा सॉल्ब करें तो आज के लिए भी नी यूनी टेपर पर वैसे जरद नहीं है है और बढ़र प्रक्राइब कर सकते हो लेकिन अगर आप बेर पहले के बैट तो वह भी अच्छी बात है कि अगर लिए आप वो सेश्ट्ट के ताइम पर पेज़र पर एंब के बाश्ट के तो पर अपको पर नहीं पर यह पास है यह आपने नहीं गया तो आपको टाइम न पर आपसे अराँ विए सावनद्ट कोमेट्स टरनाँ है, जो एस दिएक आ हम था कामेट्स है, उस पर आपकस विए है को सब्सक्रावार बिल्सट के तो आज फिर से मैं आपसे कहीं कुछ रिक्लाँ कि जब तब 30 स्बाइचा हमारे सेशिण आज यहानज का जोन ही आपके i x जन्दब आपना नारे शेयर नहीं करते हैं, सेशन हमारा शेयर नहीं करते हैं, तो ना हम दुरो करेंगे ना आप दुरो करेंगे। So let's grow together, please share our Yankul daily request with your friends and family and उन्हें ज़रूर के आनाई की चैनल को subscribe करें और डेली दो से दी मजे के आसपास हमारा क्वेस्ट आई गाई So अब कितने students जोन्य कर शेयर है हमारा session? So still we have 10 students So still we have 10 students, please उन 10 students request है कि please हमारा session अपने friends के साथ share करें Please उन्हें बोलें कि live आयें, कि see, अगर 10 students हैं औरना competition start करना तो उन्हें आईगा Like 30 में से जीतना, 20 में से जीतना, it's a different thing So please share करो, जार जादा बच्चे, लाइब आउ, जुड़ो और आज के है वचे, आज को दो तारीक है, और मोंकर वाला आज 12 तारीक है So आज है 12 तारीक, आज में एक फ्रेंड है, आयूश का birthday है So happy birthday आयूश, अगर आप इस वीडियो से जुड़ेंगे अगर खोड़े तेरे बात देखे या आप इस वीडियो के देखे है, तो विश यू आल, sorry, विश यू आज नहीं Wishing you a very happy birthday, आई शुट तारीक करना, सभ्यातु आए रहे हैं, हमने अपनी जर्दी शेयर कीवे हमाने श्रुट के साथ, 2 years पाए So again, requesting you all, please जल्दी-चुल्दी like, जुड़ो, सबसे पाइए लाइप को, शेयर करो And if you are new to our channel, subscribe करो Red bete कर आए Red bete कर आए Red bete कर आए Red bete कर निम्हें So, कितने students आए जाए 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 12 So 12, दो instruments बढ़े रहे हैं हमारे, चलो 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 ठीक है So, now we have 14 students 15 So, now we have 15 students, कियो 16 So, please, 15-16 students join हो चुके हैं जल ज़े ज़े लाइब करो जल ज़े ज़े लीडियो को लाइब करो 17 Hello, Good afternoon everyone Right, 15 18 students join कर चुके हैं ज़े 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 लेगे तुम दो YouTube एसारे वीडियो लेखते होगे ज़े एक्कम कई सरे एसारे वीडियो लेखते होगे कई सरे चानले में सब्सक्राइब कर रखे क्या वीडियो लेखते होगे क्या वीडियो शेयर करो ना सब्सक्राइब करो हम दो कुछ एफ़ेट आते हैं हम दो की एफ़ेट आते हैं कुछ बना रहे हैं प्राइज दे रहे हैं जो कि आनों कीडियो विंट एक्साइटिग प्राइज एवरी डेइ अच्टू पीर में आप सभी का स्वागत है और कुछी कल में हम आएगे आपके लिए आज का पजल लेकर जो की काफी सिंपल है वाली कल का भी काफी एजी पजल था आज सब एजी होने वाला है और में कल से डिफिकल्टी लेवल फूड़ा सा बढ़ा है अब कल डिफिकल्टी लेवल को अब टेम में से रिट करें 5 तो आज है 7 सो अब किते जो जो जिए हमारी आए सेशन में आराउंट 18 गयांत 17 आराण 80 स्लेवल जोइंट जो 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 जोई एड हेम आज का कोशन करेंगे ЕН 20 अब बुलमिट भूइंट पो जोईने आरण 5 बड़किए वेगए रिप्टश करेंगे दो ही मिनिट में, दो सेक्ड के बाद, स्क्रीन पे आपको दिखेगा आज का पॉर्षिन, तो मैं पहले लिए कर दिखेगा आप सभी के साथ, कोई नमर 2 से डिवाइड एक, एक से तो सारे नमर डिवाइड होता है, एक का पढ़ना ड़न में कहने सेंस, तो 2 से कोई नमर का डि एक डिशनिक्स का सब 3 से डिवाइड होता है, जबुरिट अने स्पेस को मिला कर वही नमर 4 से डिवाइड हो जाये, वह 4 से डिवसर होता है, 5 से limit space के 0 या 5 मोना चाहिए, 6 से जब कोई नमर 2 और 3 तहरों से डिवाइड हो जाया, वह 6 से डिवाइड होता है, पॉरえば 6 से जितने भी आपकी संख्या है उसके लास्ट एक यूरिट लेस्ट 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 के नमबर को इखटा रेना है और वो नमबर आठ से डिवाइब भूना चाहिए नइंसे अगें जैसा 3mky अकि सारे डिजरस श्ब करू जो की सब आता है उस नाइं के डिवल पे आ चाहिए पैंसे यह केश्मना चाहिए जीर्स के नफान पर बेग दो से डिवाइड एगा तो कह रहू है वहारे मचे इस लाइस्ट में जूर चुकियें जो चिक है मैं आपक से रिकुष्ट कर रहा हूं, सबसे करएं तो LIK करूँ कोशिन भी आइगा लिए फास चाज सरह को आइगा रिखा रुगा आइगा है 21 स्टोरियंट और यूद को ने रिखें लाइक है 4,000, 4,000, sorry, 2,000, 2,500, 2,538 थे last night, so, आज हमारे, आज हमारे, आज हमारे हमारे 2,540 कुर्टी को ही जाए, तो अगर आपने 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 शेयर वेपे, चलो ठीक है, बहुताइम हो गया, मैंने आपसे बहुताइम में बहुताइम में बेस्ट किया, अभी थक, थोड़ आपने आपने शेयर करें, अब हम चांचर से, रिक्वेस्ट करने हैं, कि आज का बजल, हमारे स्क्रिक पर लेगना है, तो आज का बजल, अच्छा, मैं फिर से बादू जीदेगा, कौन, ध्यान से आंसर करना, आपका आंसर जो आपने सबसे पहले कमिट किया, उनका सबसे आपके आंसर, अगर आप ऐसा करकें, आपका उनका अलिमेंट करेंगे, आपका अजला आंसर जो आप कमिट करकें, वो ही इंका सबसे पहले, आज की तुछ का आंसर देगा, वो हो जायए था, आज की तुछ कमिटिशन का विनर, और आज सबसे ये रहा आपके स्क्रिक पर, आपके स्क्रिक टाओ, और चांसर से रिक्रिक करुगाँ आपके तुछ कोर्टा सबसे हैं, और सारे सबस्क्तों तो दिख रहा हो, इफ x and y are two digits of the number, 6, 5, 3, x, y, ये जो है ना पच्चों, ये बाज रहा जो भी समख्या है, जिसके एकाही का अंक y है, और दाही का अंक x है, पहां चक्तों की संख्या ये असी से भाव हो जाती है आपको कुझे पर्मेंट करके बताना है कि जो निकाई का और धाई का अंक है उसको अगर हम जोडें तो आंसर क्या आएगा यो टाइम स्कार्ट नाओ मेभी कुछ इसमेंट सौल कर दिया हो कर दिया हो और मैं तर्दिया हो आज से अगेर टाइम इस पिर टिफिकल पॉशिन फोर यू अगर मैं डिफिकल की लेवल की पाथ हूं तो अगर आप सभी को पुशिन नहीं दिख रहा तो मैं रिपेश्टों का चांस था थोड़ा फोकस करें स्क्रीन पर और अच्छों को थो दिखाओ है 80 एक्स प्रस पाइप एक्स वाट गूंट तर की आंसर बताओ अखिलेश का अंसर है सर 20 गेमिंग विद कृष्णा का अंसर है 0 अंचु कनोजिया का अंसर है 0 कम आं गाइस प्लीज जले लिए तो आपने तुम अपने फ्रेंड्स को कॉल करकर पूछ सकते हो उसे बोल सकते हो कि इसक्रीन पर ये कोशन है इसका आंसर करो इसक्रीन शोड लेकर अपने फ्रेंड से पूछो कांसर है 6 स्वाहिश्वर्मा 2 खुशी राजबर न ने आंसर किया है 6 श्रीवाम राज ने आंसर किया है 6 अगें मैं बतातू इसक्रीन ये एक पांच अंकों की संख्या है जिसका यूरिट प्लेस है य और तेंस प्लेस है एक्स कह रहा है कि ऐसा है कि जो नम्मर है वो 80 से डिवाइड हो रहा है 80 से तो आपको मुझे कॉमेट में बताना है कि इकाई और दाई के अंक के को अगर हमनों जोड़ेंगे आंसर क्या आएगा आपको That's why it's equal to what? So, 1 गीति देते हैं आपने डिलिस्टी रूप 80 का डिलिस्टी रूप तो नहीं पड़ा होगा So, 80 रूप तो आपको सोचना पड़ेगा कि 80 के factors क्या होता है 80 के factors को सोचो और दब सोचो कि इस question का क्या answer होगा So, comment में मैंने देखा है कि एक कुछ इस्टोरिट से ने सही answer भी किया है शायद सही answer भी किया है So, still you have time, solve this question and comment your answer So, chances से रिक्रेश करेंगा कि थोड़े answers में लोग readout करते हैं शुरूच के लिए So, बीतब राजपूत ने 8 answer की है आचा जितने भी license में जोड़ेबर प्लीज लाइक कर दो, share कर दो सब्सक्राइब कर दो फिया new to our channel मुस्तावशे 20 विशाल एसकत के कोई हमने 2 लिखाए शेवं 6 सुमित सर हम आर्स हम आर्स वाले हैं कोई बात ने सुमित मैं आच से तुम्हें 10 तक भी पढ़ी है क्लास आथ का अंश्री का का है 0.122 यह क्या है मंसूर आलम 30 अखिल कुमार अखिलेश तुम यह चौतिय पांचवी पार आंसर लिख रहे हूं तो यह जो बात पुम्हें पृतम राजफूत 8 बहुत सारी स्टोंट ने आंसर वामिट कीया है अब हम आते हैं आज के पजल के विनर और आंसर के उपर तो मैं चांस इसे रिप्रेश करूंगा इससे जस्त एक स्लाइड आंसर वालिये तो इस अवी आज पूलाइड इस पीप्रेश करूंगा जो अब भी आंसर किया और भी बतादू जो परेक्ट आंसर है वो है 2 जिसने भी सबसे पहले 2 लिखा था comment section पे वो होता है हमारा आज का बिजर So congratulations to that for yourself अब आज आज आसर रिप्रेश करूंगा कि वो comment section में जाएं और देहें कि आज 2 सबसे पहले किसने comment किया था मैं तब तो खोड़ा explain करता हूं कि जो 80 होता है 80 जो है उसका 8 और 10 factor होता अब मैं यह सोचना है कि जो number है वो 8 से और 10 से कैसे डिवाइड गेबार 10 की तो simple है तो मेरा जो y है वो तो clear होगा कि y 0 होगा क्यों कि अगर नंबर को 80 से डिवाइड हो रहा है तो वो 8 और 10 से डिवाइड होना चाहिए और 10 से डिवाइड होनी के लिए 1 काई प्रेंट होना चाहिए 0 तो y हो गया तुमारा 0 अब आते एक्स पे सो यहां पे टेको मैं लिखना है जो नंबर था 6 5 3 x y मैंने क्या पाता 8 से डिवाइड होता है चाहिए दाई और 7 को नंबर को मिला कर वो नंबर बने जो 8 से डिवाइड हो जाएगा तो unit price तो हो गया तो 100 price में ता 3 यहां पे अच्छे से डिवाइड हो जाएगा 8 से डिवाइड है तो दाई के अच्छे में होना पड़ेगा 2 ताकि वो नंबर में जाएगा 3 20 1 जाएगा 8 से डिवाइड तो इस कोशित का जो करेक्ट आंसर है वो है 2 तो मैं फिर से चांसर को भूलकर रिप्वेश करेंगा कि यह वाइड को रहा फूंकस में रखेंगे यहां पे अच्छे से डिवाइड में आसर लिखावा है आप देख लो आपको यह क्लियर हो जाएगा कि S की वैल्यू होगी 2 और Y की वैल्यू होगी 0 और आंसर होगा hence the value of x plus y is 2 जो भी स्कूइंट्स इस लाइसेशन में जोड़े हुए है और यही वारा आने हैं हमारे चैनल पे प्लीस सब्स्क्राइब तो आर्यूटीब चैनल और फिर से बिलने हैं आप से भी के साथ कल कल दो बजे और इसले जोड़े शुर्स पना श्ब्सक्राइब आज फूर्स सबसे पहले प्लीस सही आंसर हमें दिया रिक आप ट्विस्थ यह है कि चैनल एक अक्लेश किया है यह है कि अकिलेश ने डबल डबल answer किया है बाकि और खिलेश है तो आपस है उसके बाद शाहिल शर्मा मैं उसके पहले मैंने लिखा था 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 किसी और निली थावल चलो फीक है क्योंकि काफी ज़्यादा कमेंट आए रहे हैं तो हमें आंसर्स देखने पड़ेगे में भी हमसे अभी कोई glitches ना हो जाए तो एक बड़बी ना होजा है तो we will take our time हम लोग कमेंट में जाएंगे और देखेंगे कि सबसे पहले इसने कुम आजब की आखा and that person will be our winner of today's course commission so see you all tomorrow stay tuned quiz all पढ़ते रहो पढ़ते रहो पढ़ते रहो आगे है सब भाई so hello everyone good afternoon so welcome back to our youtube channel और आज हम फिर से आगे हैं आपके लिए आज का 13 jam का quiz लेके जिसका topic है profit and loss so जाह सब जितने ही बच्चेरे अभी इस session में जोड़ चुके है सबसे पहले तो हमारी वीडियो को like करो comment section में हमें भी लोड़ी विश करो और जिल जिल के हमारे वीडियो को अपने फ्रेट्स का शेयर करो ताकि वो भी जोग सके और वीडियो पे यह हम message देना चाहते हैं कि जो खुशिया हैं जो इवेंट्स हैं जो पदल्स हैं वो हमें सब जिस्ता share by time so share our puzzle series with all your friends फटापट अबारीए दो लेक है YouTube channel की आपने status Facebook, WhatsApp, Instagram status पे लगाओ और जितने भी जोई हो चुकिए हो सबसे परे लाइक करो चाहरे जितने लाइक करो six people oh eight people six likes so eight people joined our session right now और उने दो शुट्टे लाइक निया परे तो लाइक करो जितने विडियूस हमें सी हैं अब तरी लाइक समझे हमारी वीडियोस पे तामसे देशिन अपला है so आज ओपिस होने वाला होने वाला है profit and loss के उपर so यह अच्छो करता और आप बड़ा अनूस करतूं की जो कलब वाला प्रज़त था जो था हमारा विडिल्टी रूल पे उसके विड़ाटी संतर थैस्वाल तो संतर थैस्वाल congratulations so so आज है थर्टीग जैन आज है क्या होता है हमारी विडिल्टी पे इन एडवांस अभी पगड़ सक्रांथी and always obviously happy learning so जादा से जादा से जादा हमारी विडिल्टी कुछ विड़त हो ताकि जादा अगर स्कूइट्स जॉइन हो सुके आज चुटी है चुटी है लाउटाउट्स सब घर पर हो तो जादा स्यादा स्यादा जॉइन होगे उतना बजा आएगा तो इस कूचरे में ज्यां तो जेडिए को सक्राइब भी so 50 10 10 जॉइन होचके है आज है 10 लाइक भी हो चुके होगे yes around 10 10 व्यां होगे 10 जॉइन जोर्ड य Arya 10 तो 10 तो 10 आए 10 षूर्ड तो 10 रजबस 10 तो 10 इसाद में 10 ना 10 चुर्डोल नाठ चुक थे उसाद स्यादा 15 Stelle Review동 10 टेस्ते जोर्डियोश 10 सब्सक्षर्ड़ु कि कि आपट ड़ सब करिज सिर्ग के देडियर कंवी शुब अधिशन के इस अगार को देला करिगा को आपको दो अग्यम जाते हैं कि आपको साथ नास एक वाला रख प्रकूर और भी के दुंधर में जाते हैं तो आठ गलार कि अश्यक्ग कर देल नहीं एक आने आख कि कि 40% discount है 10% discount है तो इसकाउंट करना topic है WPTC section के अनर कवर किया जाता है स्टार्ट होता है इंट्रेसिक प्रिंसिपल इंट्रेस्ट, प्रिंप्रोफित, एलाउस, डिसकाउंट, MRP तो इस अधर topics जो इस पार्ट में cover होते हैं हमारे बुड़ोस कोश्ट पूचले वागा है, वह वारी खुरी पेशिपल साब कोश्र, भाट जो सबसे पहले आज सबत्रेगा उपको होगा हमारा आसके कोश्ट की अचनल पने। आपने स्टूबर सुटेट्स आज अचनल फूंचल करते हैं कि इसको ज्यान देखते हुए हमने ये पदल सिरीज ये को इस सिरीज स्टाइट करिए कि जो बच्चिन हर पलग है और जितको मैस्स पसंद है और ऐसा निया है कि हम उसे मैस्स भी उचे रहें आने वाले पिरों में हम साइंस, जनल नौलेज, दिस्ट्री, सब कुछ कबर करें नौलेज दो सब्सक्राइब करें कि जनल रहें तो हमाल ये फूड़ा एजी रहेगा फंड़्र करवाल जोने स्मूर्फ प्रोस्स रहेगा है है तो दो दूब सब्सक्राइब को इस आधिवा जाल सब्सक्राइब है का यह बस्तु कितने में खरीगी तो अग्यों की तरफेट ड़ु सब्सक्राइब हो दिखा है तो अब में प्राफिट कब हो गाई और लूस तरफेट अप मेरा सेलिग प्राइज मेरे बास प्राइज दे जीदा नियानी SP greater than CP, अच्छा, लॉस को होगा, लॉस को होगा, जब जितने मैं खिरिगा, उससे कम एक ग्रेट हूँ, यानि जब मेरा cost price बड़ा होगा, selling price से, तो हमीच होगा loss, और फिर उसका निकाल आता है, loss percentage, profit percentage, तो loss percentage और profit percentage कैसे निकालते है, profit percentage निकालते है, इसका भी profit हुआ, यानि SP minus CP, divided by CP into 100, loss percentage निकालते है, CP minus SP upon CP into 100, तो loss और profit दोनों ही percentage है, वो CP को denominator रखते है, यानि CP के respect में calculate किया जाता है, तो प्लीज, concept पुड़ा पर हमें discuss कर लिया, और इसी concept paper जो just मैंने आपके साथ share किया, इसी के proportion होने वाला है, आज का, सबसे पहले है, प्लीज, अगर आप नए है हमारी एडियो चालिल में, तो सब्सक्काइब कर दे, रीचे इंड बिटल होगा, आसे press कर लें और आपने press कर लें, तो share कर लें, अपने friends के साथ, जा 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 अचे इस issue जुड़े है, यह हमारी चाह है, So, फिदे शुड़ा जोई जोचने शाथ, 10 से उपर हो है? No, it's around 10. So, around 10 students, एक शुड़े गए, तो मताब 10 बच्चे गोई अगर पोशिन कोशन को तो बजहा नहीं याड़ा गाए तो बच्चे को यह आपक हो रही है, कि अउप 10 बच्चे को पोशिन साथ होते है, So, आपक राद बच्चे को जोई नीवे, बच्चे को बोलते हैं कि वह जोई करें, Please, join quiz. देखको आपके सब्सक्राइब की रिक्ष्ट कर रहा है बच्चों से, कि जल्दी जल्दी quiz जोई करें, आप सब्सक्राइब इस जल्दी जोई करो, जितने जादा दा स्कूडेंस जोई होगे, आपके हम उतना ही मज़ा रेगा, So, Aisha, So, is there any improvement चाल? No, not yet. No improvement? लगता है बच्चे को, जब मारे कहले दोग कोई से, वो काफी easy लगे, उनको लगा की रहे हैं, तो बहुत easy सी मदल्स कूछ रहे हैं, जब मारे कि रहे हैं, So, please share our Gyankun's Daily Quiz with all your friends, call करो न, अगर तुम्हे लगता है कि को student, जिसका टॉपीट कॉपीट लॉस्ट रहे हैं, जिसका टॉपीट पॉपीट रहे हैं, जिसका टॉपीट पॉपीट रहे हैं, अब उसे इक जॉइन करो, जिसका टॉपीट तॉपीट रहे हैं, लिए आप सब के लिए आज का को इस जो है, पॉपीट एन लॉस्ट रहे हैं, जो कुछी लेरे में, हम लोग आज का कोशन, स्क्रीन फेल ले का रहे हैं, अच्छा कमिट में ये बिटाओ कि, जुको पहान्पर का माइस है? यह पार एक लिधी दिए अधी कि इसको बस लक़ेन पूरोच पिशे रहे में कि दिता है एक लोग में बस बढ़ोची के पाप लिधितरो हुआ है अधी पूर्टीन ? जो बी नहीं है हमारी यूटीव चैनल पे प्लीज सब्सक्राइब करते हैं और यांटूच का चानल सब्सक्राइब करें कि हम बढ़ी महले से देवी आपके लिए ध्यांटूच देवे को जिले के आ रहे हैं और पीची में शांट को होंडोब अपना इत वी रॉक शेयर करते हैं इसमें ग्यांटूच की छुट जोटी चीजे शेयर करते हैं लाइक कोडी का क्लास मुले रहे है कोई अपनी क्लेजिस की क्लास ले रहे है अवार ऐसे तीचर में पिसाली जो भी कॉलेज में है अरो पर यहां आपनी और क्लास की लेटे हैं यहां तर बच्चे को भी और रहे हैं तो अराउंट फिटीन जोटीन करें चुटीन है अगर एक क्लेट में पंक्रा से उपर बढ़ा तो बहुत अच्छा अदर्वाइस जोग अच्छे जोटीन हैं ली के बीच में करेंगे सबसे पहले सही जवाब देना और वो कहा हमारा आज फिर्स का विनर जो बच्चे पी जुटे हैं मुझा मैं बताओ जो कल फिर्स था जिसका टॉपिक था प्रिविजर दी रूट उसके विनर है सत्यम जैसाल और जो हमारा पहला फिर्स पोस्त किया था जो की था किस आपिक सो चानद सु लेट्स स्टार्ट तोड़ीज क्विज प्लीज जो भी जोड़े मैं सब लाइक करें तो और आब दो सेकेंड में जैसे आपके स्विप्या जाएक आज पा कुश्य वान तू आज पा कुश्य है एक क्लोथ मर्चेट बॉट 40 शर्ट इच एट प्राइज ऑफ रुपीज 290 वी सोट इच ऑफ दें पो रुपीज 390 फाइंड हिस परसेंट के प्रॉफिट एक जो क्लोथ मर्चेट है वो 40 शर्ट खरिकता है हर एक शर्ट की कीमत दूसो नफ्य रुपे है अगर उसने उसे एक शर्ट को 319 रुपे में बेचा तो उसका प्रॉफिट परसेंटेज कितना होगा आपको मुझे कॉमेट सेक्शन में बताना है आंसर की प्रॉफिट परसेंटेज कितना आएगा इस कोश्य का अगर मैं आपकोशन रुपीट कर देता हूं एक लूद मर्चेट बाट 40 शर्ट इच अट प्राइस आफ रुपीज 290 ही सोल इच अफ दें फो रुपीज 390 फाइंटेज परसेंटेज प्रॉफिट प्रॉफिट अधिक लूद मर्चेट ने 40 शर्ट खरी धी हर एक शर्ट ऑप्राइस धोसा नगर में खडाँ अशें जोसने बेचा एंशेंटेज इसम उन्नी सर्वेटी आपको पुझे कोमेंट में बखाना है कि प्रॉफिट प्रसेंटेज कितना आईगा इसको सौल करो, यूज पेपर एड पेन, और अबिसली थोड़ा पर दिमाग, और दो लेट मी नो इन वी कोमेंट सेक्षिन की आज के ग्यांकु देने को इसका क्या है आंसर, और जो प्रिक लगे फिनल होगा, उसे देलेगा ग्यांकु ती तरह से आशिरवाद और थोड़ा, एक्साइटिक तुस प्रैसिदे देगे, प्रैसिद कियोंगे और अशिरवाद को सबको हैं साथ में, जो भी ग्यांकु थाप्ली का पार्ट है, इवन हमें भी ग्यांकु का, ग्यांकु के सब्सक्राइब का सबका अशिरवाद अब्सेट है, तो अगें जोड़े वियो ग्यांस, है भी ग्यांस, सब्सक्राइब एग उच्छ थे, पीड़े सब्सक्रापती. सो अढ़का पूषयर, अग्योद्ट मर्चेट बात फोटीशएट इस एप प्रॉपीस रूपीस 290, दिक हमें भी कांण। आपूपेस भी टोफिघ हैं प्रॉपीस 390, फांद हिस प् सबसे पहले आंसर दिया है शिवम राज ने दस फिर ललित कॉतम दस परसंट शिवम राज दस परसंट परसंट जो है उन्ता आंसर आ रहा है युसुफ का दूसरा आंसर है 11 तीसरा आंसर है युसुफ का ही and Sonia का आंसर है 8 okay so all these trades जो अभी ट्राइब रगा है निजसे पर चोने आपए अजब किया वसा है रहा है हुआ है क्योंकि math is all about common sense, math is all about your calculation speed, math is all about your work कि आपको क्या math concept clear है यह नहीं है जो आपको कुष्र हमारा गोह profit and loss के उपर अब आपको कुछी कमेट में बताना है कि पर से इस profit क्या होना है पिर से जो वीवर्स अभी शाहिए हो उसे मैं फ्ले रिप्रेश्च करता हूं कि कोष्र के साथ साथ वीटियो को लाइए शियर की करनो and if you do our channel please don't forget to subscribe to our YouTube channel कोष्र एक लास्वार मैं repeat करने था हूं उसकी वाद आएक आजके answer के उपर कि एक लोग मर्चेंट वाट 40 शेट्ट्स each at a price of at least 290 he sold each of them for at least 390 5.0% profit चार शेट्स खरिपता है एक लोग मर्चेंट या दुकाना समझे लू और हर एक शेट्स प्राइस है 290 रुपीज और जब बेचता है तो ये शेट बेचता है 390 रुपेटी तो ये क्लियर हो गई क्योंकि जो बेच रहा है उसका फ्राइस खरी में प्राइस से जाता है तो प्राइस प्राइस से जाता है तो अब हम जानते हैं कि इसको इसका क्या है अच्छ कर दो आज आज करें विजयता है तो ये रा सोलिशन और इसको क्यों तो तर्यक्राइट आज है वह ए 10% तो इसने ही 10 सबसे पहले कमिट किया तो वह होता है अबारे आज साविन और प्रोड़ा में इसमें रहता हूं कि तब प्राइट परसेंटे जबीशन पर वन कुण लिटनी वैसे अगर इसे ने कॉस्छ प्रैस नियुका लिखे एक शिट को अनुटू घुमसी पुट और आम पराइट परमें दकाले के लिए तो इसको सबसुक्राइट के लिए टत worked. और लॉस निकाले गिना और इसे प्रॉफिट निकाले गिने तो वही answer होगा तो वही इस रिपो लिगिनी तो cost price का 290, price price 390, तो जो profit होगा तो क्या होगा, S3 में से SP-, यानि 390, minus to 90, जो की आएगा 29, तो यह जो 29 लिए है हमारा कि हमें कितना profit हुआ गये, आप में लिगाना था, profit percentage में लिए परसेंटेज के लिए परसेंटेज किया था profit यानि S T minus 60 divided by 50, तो S T कितना था हमारा 290, जब 290 से divide होगा और इटो हंटेज के percentage लिए लिए रिए तो हमारे चान्सर आएगा वो आएगा 10% तो आएज तो अज शेवमराज है ना पुछ देने कुरिस के विनर और में भी कुछ हो सकता है कि हमने और गरत एक तो परियो तो पुछ हो सकते हैं तो कांफर्मिशन रिपनी को आईगा कि कौन हो आज के कुरिस का विनर अब आपको क्या पर ला है तो इसको शेयर करना है हमारे स्टुएट्स के साथ अपने एक लासमेट्स के साथ और उने बोलना है कि गांपुट के चैनल पर डिली आता है डिली वेस उन्हें बोलना है कि स्ब्सक्राइब करें और दो मुझे हमारे स्टुएट्स जड़ें अब आपको आचा पर इस बेसको ऐजी लगा होगा कि खांद धीरे धीरे हम लोग इंप लिवितल की लेफल इजी से मॉडरिट्स और आएखे लेफल पे आएंगे इसको लेफल क्या आगना है सिर्फ रेट्स प्रेस करना है तो थैंक यू सो मच पर जोइन अस सब्सक्रिक्ष सब्सक्राइबें एक प्रशालीरेज़ करें। किसे इतना में। सब्सक्राइब करें। हुआ है भी है फिर वीड़ीव हलो इंहलो भीत अलोग कर अबिवर्ध वैं वोप आपको वइस किनाइथी आई होगी और वीडियो किनाइथी भी होगी एक वाझ बता देटेशे हैं कि क्या में जिर वाइस आ ली है और कि आप देखता है वीडियो तुरा साथ आगे आजा जा प्रीस तुरा साथ आगे आज़ा जा प्रीस करें तुरा साथ तुम भी रहे के आज आप लोग पूरी तयारी करके आए हैं इस quiz में participant करने के लिए और आज हम आपके लिए एक नया topic लेकर रहा हैं time and work तो मैं देख पा रहा हूं कि आपको के comment नहीं आ रहे हैं प्लीज कमेंट करके बताए कि क्या आपको मेरी आवाज और वीडियो अच्छे से सुनाई दे रहे हैं कि आप देख पा रहे हैं okay तो आप मुझे कमेंट्स दिखाए के रहे हैं I can see the comments ठीक है तो thank you everyone आप समी ने बता दिया हैं अपंग okay okay तो प्रित्म की तरह से request है कि camera थोड़ा close लाई है आप में आप खुड़ा सब जो जाईए oh oh it's clear what is going on sir nothing at all yeah जिता हुए यह यह शीड़ा में प्लीज़ सब हमारे केबर में दिल्कुल नए नहीं है इन एक्स्पियेंस है देखे पहला दिन है तो पहले एक्सित के लिए आप प्लीज तोरा सब पेशन्स पहला है किये इन लोगों के साथ लगलग के साथ और हमारे विदियो को प्लीज शेर करते हैं लाइक करते हैं और एक हमबल रिप्रस है उनके यह जिनोंने हमारे चानल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब ना आज आज अधिन सी ट्वेटी थ्लीज सब्सक्राइबर्स आज एक हम बस एक से दो मिनिट पे इस स्विश्ट पर शुरू करें करने वाले और आज आपको हो सकता है कानओ आपी के तुरू ऑपनें तो प्लीज एक आइच कर दें पहले से ही, आपको अपी टाइम दिख रहा है, क्योंकि प्रेशन शुरूब करते ही आपको पता है, कि जिसमें सबसे पहले आइसर दिया, हम उनको विनर सब्सक्राइब करते हैं, तो प्लीज पहले से ही तयार हो जाएए, एक बाद बता दो कि स आपको पता है, होगा, होगा है, सो चामरोगा क्यात्स थोड़ास आगे आथाएएएँवार, क्योंकि screen visible ने मैंगी देटित पारओ, screen visible नें है, हाँ थोड़ास आगे आथा हैं, आपको सही से दिखाए दे रहा होगा और दों परिए जब क्वेशन आएगा तो आपको फ्लोस दिखाए जाएगा इस स्क्रीन का अब कैमार में प्लीज आप दिखाएगे आपको फाल आपको देखा रहे हैं ही टैतो अगर जिसको दिखाए जिए देगा यूँ रोड़ी मैं आपके लिए से रिगाओद करूँगा और आप देखकर आप से लिख सकते हैं तो ठीक आयो, सभी है पैन और पबी रखिया हुआ और आजकर हमारा ज़ट भी है, ताइप एंड वर्ग हम उसक्रिशा शुरू करने जा रहे हैं करना मक करि बीयर होता है जागे कृश कर वा ठाइप जर सकते हैं बीकिश को माना इसकता है कर दो कि कृष्ट्या है कल देकर है थे निचिस को माना एंड 27 थे निचिस你要 को जहिए हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है तो अब हम शुरू करने जारें इसको आयो आपने सभी ने शेयर कर दिया हम आपने दोस्तों के साथ अब दोस्तों कि अबने अब इसको आपने पाल दोस्तों किया है अगर ए इसी काम को दस दिन में कर सकता है और बी उसी काम को अब दिन किसी काम को सेम काम को इस दिन में करता है तो आप विद्धी हर्क और सी ए और वी उस काम को चार दिन में कर लेते हैं तो आपको पताना है कि किसी अगेला उस काम को कितने दिन में कर लेगा और वो आप सभी को क्वेश्चन समझ में आ गया होगा जिसको भी समझने है प्लीज कॉमेंट तो मैं एक बाल फिर से उबीर कर लेता है एक इसी काम को दस दिन में कर लेता है बी इसी काम को बीस दिन में करेगा तो माफ़ी चाहूंगा कि आपको नैटवर्क इस्टो पेस्ट करना पड़ा कि तो विए स्टार्टेटि एक आंसर हमारा वाई पाइप काम करना बंद कर दिया था नीच में ठीक है तो मुश्टी लोगों ने आंसर कर दिया होगा अब हम यह दिरना है कि इसका सही आंसर क्या है अपर शसकता है इसके जिन्हों ने भी आंसर किया है वो गलत हो और आपके पास कि आप शही आंसर कर सके सो हरी एसमें हो सकता है आपने से बहुत सारे लोगों ने गलात आंसर बेरो सो प्लीज किप ट्राइब आफ्टर 10 तो 20 सेकंड्स आम गोई टो एक्समें कि इसका आंसर क्या है और कैसे आएगा आपने बन नहीं किया था एक बार फिर से आप लोगों से छमा जाएंगे क्योंकि कनेक्टिविटी इशू आ रहा है और यह हमारे हाथ में नहीं है यह हमारे टैलिकॉन कंपनिया करती है तो हम उनसे लिक्वेस्ट करेंगे लैटर लिखेंगे कि वो इस समस्याओं को हल करते हैं तो ठीक है हम अब आंसर डिसकस करते हैं तो गाइस सही आंसर है दस दस दिशी उसकाम को 10 देज में कर देगा आए जांते हैं किस तरह से कर देगा तो सबसे तरह हम पता करते हैं एक उतने दिनों में करेंगे करें दस दिन में चाल देता है को और सेम बढ़को भी 20 दिन में टटा है तो अगर हम पहले कम्वाइन निकालेगे तो एक दिन का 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 मुगा 1 by 10 प्लस बी का वरक है 1 by 20 और इन दोनों का कर हम कम्वाइन नीटालेगे तो 4 से multiply कर देंगे तो हमारा combined work आएगा 12 by 20 ठीक है तो अगर A और B का काम जो हम दोरों का बताई में जोड़ कर तो 20 में से 12 काम करते हैं अब हमें यह देखना है कि C उस काम को कितने में करता है तो C total काम को अगर हम एक मान लेते हैं देखो हमें आप पर आइए बता दो जित में अगर आप divide करोगे तो आपको मिलेगा 3 by 5 जो कि A और B का पंगाई दोर्ट है अगर हम A, B, C तीनों के work को एक मान लेते हैं और हम A और B के काम को उससे minus कर देते हैं तो हमें C का काम बदा चल जाएगा तो अगर हम इसको sum करते हैं तो we get 2 by 5 जो की C का काम है अब हम पहले C का एक दिन का काम जाते हैं वो कितना करता है तो C का एक दिन का काम हुगा 1 upon 2 by 5 जिसको मम अगर opposite करेगे रूटर ले जाएगे नुमेरेक्टर में ले जाएगे तो वो चेंज हो जाएगा 5 upon 2 में और 4 से multiply करने पे हमें C का total days का work पता चल जाएगा कि वो अपेला कितने दिन में करता है तो we already know the answer कि वो 10 दिन में कर लेगा आपको आपको ये quiz बसंद आया होगा अभी हम answers देखकर quiz के answer का winner आपको announce कर देखने है किक है और कल के winner जो थे हमारे को थे डूबी को थे विनर Shivam Ragh I think so congratulations Shivam Kal के हमारे बिनर्दे Shivam Ragh He will be rewarded soon and आज के जो बिनर्दे he will be rewarded tomorrow So thank you so much to like our video to share and to subscribe See you tomorrow, bye हैं वेल्कॉम पैक तो A yuootyube चैनल जाहां हम डेली के आते हैं आपके लिए ग्यानोपीडिया है चैनल मनलोग ब्लाथे हैं आपके लिए टेली कोईज पर विकेंड हैं कि हम लोग अप्लोट किया करेंगे से अओज कोशंच वीजवेल्ट इस जथा हैं मन्डे डापीक ऐस ब if you are new to our channel please subscribe आइए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्ट इस बॉलिवुड मुवीज बार जस्ट वन फ्रेम क्या आप इन बॉलिवुड फिर्मों को सिर्फ एक फ्रेम से पहजान सकते हैं आगे आने वाले हैं पांच कोशिंज आपको मुझे उन पांच कोशिंज के जवाब क क्यां आपको मुझे आपको मुझे बॉलिव। झाल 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 प्डेक्श ända झाल यहाल हूल यांव Etla उर वीरिम्स वाएंड पेक्शयानल आसे जहरे रहा हैं जहरे भिछ sì आसे हैं लने अमारा श॥े च्रासति हैं भिचाणि सॉर्ण पिया घ्टूर के दिफक सक तरिया हैं भिछाई अधि ultrasound pride युदुशंब क्लिचेस, कभी इंटरेट का इशुव, कभी ब्रामिक इशु, कभी रिस्वर्सिस का इशु, ठोड़ा वहाँ अपमेट हो जाते हैं, आज वह प्रेगे बढ़ा ही दिस्वरस्टिक, जो की है, टॉपिक 4, 17th January 2022, is Indian States and Capitals, क्या आप सभी को हमारी स्क्रीन क्लियर, क्लियरी विजिबल है, क्मेंट के सेक्षिन ने में बताएं, क्या स्क्रीन विजिबल है आप सभी को, क्योंकि फड़ा पीछ में इंटरेट का इशु आ गया था, इसके कादे में, लाइश एक्षिन फोड़ गए, यह क्वल करें कि उन्य SCREEN से इसे VIZIBLE प्रकें एक्षिन, क्या सभी को SCREEN से VIZIBLE है? HR सभी को SCREEN विजिबल है? यह, यह, री क्रियर तो, हम्रों जो दियो थार रादर आदर इंटरनेट में इस करने है कि प्यांकर चीए? तो आज का इसा टॉपी दिखा आपने दिखावा है इंडिया में टोटल कितने स्केट्स है अखिल कुमार ने दिया है 28, शिवम पंडित 28, खुशी 28, खुश्बु कुमार 28, फरजाना 28, काशफ़ा 28, अमित 28, पूजा भार्दवाज 28, बगधदास 28, शिवम राज 28, अमित करता हूं कि आप सभी उन 28 स्केट्स है अच्छे काशफ़ा है काशफ़ा है काशफ़ा है, सब को जानते हैं कि आप का सारे स्केन याद होंगे, आच्छा, इतने हैं? UT कितने है? UT इतने है? UT अल्रेडी अनिकेद में बता दिया है 9 9 बताया है अखिलेश, निदेश सत्यम ने बोला 8 निदेश ने बोला 8 अखिल कुमार ने 8 अनिकेद 9 काशिफा 9 खुशी 9 तो ये जानके चलता कि हमारे साथ ले स्ट्रुमेट जोड़के रखते हैं वह बहुत अक्तिव है पढ़ते रखते हैं व्यान साइंस के साथ साथ आपने आपको देश जुटिया की खबरों से भी जोड़के रखते हैं तो थांक्यू सो मस्ट्रुमेट ऐसे ही एक्टिव रहो बेश जेए के कम्रेश रुटे रहो फटे रहो आप आए स्टार्ट करते हैं आज का अज़कर जोगी होने वाला है इने इने इस्टीट्स और क्याट्ट्स के ऊपर यह बस अबजना कि यह अज़कर रहें स्टीट्स और क्याट्स के रुखा जो हमारा कॉशन के स्टीट्स पूछना होगा ऐसा को चलिए तो जो कॉश्चन है आज का चार्ट करें लोग जहां जोइन करचकें 19 स्टीट्स जोइन करचकें से एक स्टीट्स स्टीट्स हो जाएंगे लाइट हमारा कुशन आ जाएगा स्टीट्स पर सो आप सभी से रिक्वेस्ट्स है कि जैसे जो यह यूट्यूब वीडियो के पहले लिंक है लाइट से शिर्की किये अपने वाट्स प्रेटर्स विला लाइए फ्रेट्स के शेयर करें आपके वैसारे फ्रेट्स है इवन स्टीट्स के टॉलिट्स के ग्रुप्स होते हैं उस ग्रुप पे शेयर करें हमने बोले कि यानकुछ देलेक्विस का हिस्सा बनें हमारे परिवार को और बढ़ाएं हमारे बीच बढ़ाएं अब जाना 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 स्कुरूइट को रीच आउट कर सके विस इस दिपोटिव एस लिए भी स्थार्टेट यांकुछ देली कुईस्ट मेरा घरा खराब है बट सिल आप दो इस पर यू अली सो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि कि प्लीज हमारे विडियों कि शेर करें एंड जादा से जादा ओडियंस हमारे गाइस डेली ग्यात्तो डेली को इसको जोइट करें हमारे यही दीड है आप सभी से चांत्या प्लीज हो गए तीन कम हो गए तीन कम हो गए वाव जहां 19 लाइटे अब 60 होगे लगता है कुछ इस्कूट्स जो आट्स रेट्टाव के नहीं है उन्होंने लाइसेशन चुड़ दिया बट ज़रू ही नहीं है अनिकेट करने साथ इस्कूटी क्लासे में इस्टिल थे गॉट्ट आशर की आटें 28 लाइटें हैं इंडिया के जब एक शेर करो जो अभी है जो अभी लाइव है सबसे पहले लो हमारी इस वीडियो लाइक सेशन को लाइक करो कॉमिट करो है आप्टें आइप्टें ओन्लाइं आइप्टें नाइटें ओन्समा इसमें के लिए वीडियो की link आपने WhatsApp status में लगाई अपने ग्रूफ फामिली के ग्रूप में फ्रेंड से ग्रूप में शेयरे करें तो थैंक्यू सो मच से लिए अब और डिले नहीं करते हैं और आप कुछ रूस पढ़ा रहे था हम आज के तो अब जो अगली आपको दो हीरों के नाम एक साथ बिखेंए लेकर पहले मैं लेकर लिखते हैं कि मारे फिर्में विकशर आंप का अगर कोई चीज दो कुछी ओप्ची नहीं सबी अंसर ने एक साथ चरी कि अगर आप अलग-अलग करते है कि इस बाग बोले यह बहुत कि नहीं मैंने से पहले कि आंजा हमारे बीला है कि आपको जोबी आंसे दिना एक टाइम पर देना है और इक साथ तो आए स्टाट करते हैं आज का पिस्त तो आगे भी और खुछन और आज को छोस्त ओशन नहीं सो आएए अब आज का कोशिन कुछ से हैं हमारे दर्शकों से सो ये रहा अच्छा कोशिन There are 28 states in India These are as follows आंधर प्रदेश, अगुनाचर प्रदेश, असाम, बिहार, चक्तिसगर, गोवा, गुजरा, हरियाना इमाजर प्रदेश, चारखट, केरला, मध्यर प्रदेश, महरास्ट्रा, मनीपूर, मेखालिय, विजरण, ओरिसा, पंजाब, राजस्कान, सिक्तित, तमिल नाइडू, तेरांगना, त्रीपूरा, उत्राखंड, उत्तरप्रदेश, औरेस्पेड़, विच टू स्टेट्स आर इसे ही है, यहाँ पर दो राज्यों के नाम नहीं दिखे हुए, वो राज्यों के नाम आपको कॉमेंट करके हमें बताना है, So, 28 स्टेट्स ते से 26 स्टेट्स के नाम क्या दिखे हुए हैं, और आपको मुझे कॉमेंट करके बताना है, वो आंसर, So, there are 28 states in India, कॉमेंट करके बताओ कि कौन से 2 स्टेट्स के नाम यहाँ नहीं दिखे हुए, और सारे चबाब एक साथ चाहिए, हमें 2 स्टेट्स के नाम एक साथ चाहिए, कुल 28 राचे हैं इंडिया में, जिनके नाम यहाँ दिखे हुए हैं, आपको दो के नाम हमें बताने हैं, So, 21 स्टेट्स जॉइन कर चुके हैं हमारे स्टेशन को, आप सभी से रिक्वेस्ट यहाँ नी फटाफट आंसर कॉमेंट में बताएं, एक मैंने फिर्सेगर बतादो मैंने पाठा एक साथ बताने हैं, एक साथ बताने हैं, दोनों स्टेट्स के नाम एक साथ बताने हैं, Which two states are missing there? There are 20 states in India, these are as follows, आंतरप्रदेश, अरुनाचरप्रदेश, असाम, बिहार, छक्रिसगर्ड, गोगा, उत्राथ, हर्याना, दिमाचरप्रदेश, जारखट, केरलाव, अत्याप्रदेश, मारास्ट्रा, हनीपुर, मिधाले, मिजोरब, बोडिसाव, पंजाव, राजस्खाल, सिक्किन, अरुट, तैलांगारा, त्रिपुरा, उत्राखंट, उत्तरप्रदेश, और वेस्परदेश, विच्टू से दो राज्ये हैं, यहां नहीं है, उन राज्यों का नाम आपको बमेंट अर्के बता रहा है, और दो आंसर घंटे देने हैं, एक साथ देने हैं, तो अमीद करता हूँ कि कुछ आंसर आए होगे, सुवर चांसे रिप्रेश करें, पीज रीड आउट तोस आंसर पर उस, और स्रियर भाइन आंसर हैं, सबसे पार किस ने किया, और किस ने किया, और किस ने किया, तो रिजवान ने बोला है, डेली, विवेक, जम्मु कश्मीर, शिवम ने बोला है, हर्याना, जो की सिंगल आंसर है, और प्रिंस मनीपोरी, काशिफा ने बोला है, डेली, अखिलेंच ने बोला है, हिमाचल परदेश गोवा, हिमाचल परदेश गोवा प्रेशन है, और डे यह तो हमारे यूटी में आ गया और गोवा जैसे किसी ने गोवा का था तो गोवा प्रेया पर है I think already यह रहा गोवा और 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 आंसरेंस मताओ ओके और फिर है शाहिल करनाटका ओडिशा अनिकेत नागलेंग करनाटका शिवम नागलेंग शिवम हिमाचल फिर प्रिंस मनिपुन नागलेंग नागलेंग किसी ने हिमाचल का था यह रहा है हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश ओके और खुश्बुक गुमारी मैं का screen clear नहीं है जो कि है clear most of the students आपको बस network का issue होगा अपके उद्रद्र नेटर्वर्क या इंटरेट का issue हो तो उस चक्तर में भी करने तो भी हमें clear नहीं दिखता है तो आप क्या कर सकते हैं YouTube पे चेट विडियो कॉलिटी का option आता है तो उस पे किल करके अपनी विडियो कॉलिटी को improve कर सकते हैं तो ये बार अपने steps का किया गद एगा Okay, Shivam Raj ने बोला है करनाठक cessworks मध्या परेश ये gebracht मद्या परेश की एगा शिवत राट को आशिफ में उकरोने करनाठक और नागोलाइब इसन रेक्भा है आशिफ आशिफ ने ओक है also आईए अप और किला만 मिलम नादर here इंट्रसिक खा तो हाँ, इंट्रसिक नहीं खा तो ना, तो अब आए जाते हैं, आज का आज तो आज सिर्फा पहले बता तू कि जिन नहों नहीं सबसे पहले आंसर किया नागालें एंट करनाटिका, वह आज है गुडर्ट और आज है वह विदर, So congratulations to our winner जिनों ने आंसर किया नागालेट और करनाटिका So there was list मैंने मेशन करने की थी Slide 2 में उसमें दो states basic थे और वो थे नागालेट और करनाटिका करनाटिका आते है आपका south इंडिया के side और नागालेट हीरा फोड़ा eastern side हो गया So congratulations to the winner जिसने भी सबसे पहले आई थे चांसर कर आगालेट और करनाटिका करनाटिका कोमेट किया है So that is our winner today So thank you so much for joining us for this live captain's daily quiz Tata, bye bye, take care See you all tomorrow Bye, take care Yeah, I haven't written it, I haven't written it So good afternoon everyone So just a little live हो जाओ आज घर से ही कर रहे हैं सब को screen आज clear दिखेगी सब को screen clear दिख रही है न आज So दो लोग जुड़ें, चार लाइक्स So please share कर दो जाद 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 इस्टूइंट्स को join करो आज का topic काफी interesting है आज का topic है हमारा विराट को लिए and his records और लोग जुड़ते जा रहे हैं प्लीज जल्दी जल्दी वीडियो शेयर करो और भी स्टूडेंट्स सेशन जॉइन करो हमारा आज स्वाम बिल्कुल टाइम पे हमने दो बजे स्टार्ट कर दिया है सेशन, छे लोग जुड़ चुके है So आज का हमारा topic है ग्यानकुल जैली quiz में आज का हमारा topic है विराट कोली and his records और उमीद करता हूं कि आज आपको स्क्रीन बिल्कुल क्लियर दिखरी होगी स्क्रीन क्लियर दिखरी है आप सभी को So recently विराट कोली ने One Day से और T20 से तो पहले सन्यास ले लिया था आज उन्होंने रिसेंटली टेस्ट करकेट से भी सन्यास लिया है तो हमने सोचा क्यों ना एक quiz विराट कोली के उपर हम लोग पोस्ट करें So जादा से जादा बच्चे जॉइन करो So कलीम अश्रफ जॉइन कर चुके हैं Thank you कलीम अपने कीमती समय से टाम निकालकर हमारा live quiz competition जॉइन करने के लिए Thank you so much So साथ लोग जुड़ चुके हैं live session में और भी लोगों के जुड़ने की उमीद है हमें कल हमारा session around 25-27 students ने quiz में participate किया था तो वी होप कि आज वो number वो record हम भी break करें जैसे विराट कोली अपने cricket career में records तो ओड रहे हैं हम लोग अपने quiz ज्यानकुंज जैले quiz competition में वो records break करें So कलीम श्रफ ठांक्स आइक आठ लोग जुड़ चुके हैं सुमित भी आ चुके हैं सुमित विराट कोली के नहीं सुमित स्टेवन स्मित के बहुत बड़े फैन हैं उन्होंने अपने DP भी स्टेवन स्मित के लगा रखी है सु आए थोड़ा विराट कोली के records डिसकर्स करते हैं अच़्ा कॉमेंट करके बता हो कि विराट कोली ने इंटरनाश्चल क्रिक्ट में डेब्यु कब किया था वनी प्लेट फर्स इंटरनाश्चल क्रिके整 व गेंच और अगेंस्ट गिस टीम के अगेंस्ट उन्होंने अपना पहला इंटरनाश्चल मैच खेला था तो आज सी व्राजा आ रहे हैं 2008 अरे वाँ आज से बिलकुल सही जवाब है एक चुने में बता दूँ यह कोईस का कोईशन नहीं है यह मैं ऐसी डिसकस कर रहा हूँ कोईस का कोईशन आपके स्क्रीन पे आएगा तो आज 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 आपको कोईस का कोईशन और स्क्रीन काफी क्लिर दिख रही होगी तो जातर इस्टोंट्स आंसर कर रहे हैं 2008 में तो विराट को लिने 2008 और एक्सेक डेट बताऊं तो 18 अगस्त 2008 में अपना इंटरनाशनल केरियर क्रिकेट केरियर स्टार्ट किया था उन्हों और अगेंस्ट विच्ट्रीम टीट्वेंटी माच तो जितने भी स्ट्वेंट जॉइन हो लाइज सेशन में प्लीज लाइक कर दो एंड हमारी वीडियो को अपने वाट्सअप स्टेटस पे लगाओ अपने फ्रेंड्स और फैमली के ग्रुप पे शेयर करो सो टी ट्वेंटी टैप्यू कब किया दक चलो यह बता दो दो हजार आठ साथ पांच बारा तेरा अठारा कब सो तरस लाइक हो चुके हैं थैंक यू सो मच फॉर लाइकिंग अल क्विज कॉंपिटिशन सो फिर से मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ ग्यानकुंज जेले क्विज ग्यानोपीडिया विन एक्साइटिंग प्राइज़ पे हर दिन दो बजे तो फैर दो बजे हम लोग लाते हैं आपके लिए एक एक्साइटिंग कॉश्यन और आज का जो टॉपिक है वो है विरा आज सब्सक्राइट को ली ने टी ट्वैटी डेप्यू किया था 2010 में जो कि इस कई सारे इस ट्वेंट्स ने आशर कर दिया और एक ने लिखा है सुबर मिश्यन लिखा कि पांच अगस्त तो सुमन उन्होंने टी ट्वैंटे डेप्यू जो है वो 12 जून को किया था 2010 और किय था अगेंस्ट जिंबांबे और जो अच्छा टेस्ट डेब्यू टेस्ट डेब्यू किया था उन्होंने 20 जून 2011 अगेंस्ट वेस्ट इंडीज तो वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट किया था उन्हें टेस्ट डेब्यू और डेब्यू किया था उन्होंने श्रिलंका के साथ औ मंत में पढ़ता है birthday अगर कोई दाय हट फैन विराट कोली का तो से जरूर पता होगा कि विराट कोली का birthday कब होता है है कि क्योंकि विराट कोली अडिस रिकॉर्ड की बात है तो मैं चाहता था क्यूंट नम उनके कुछ starts discuss करें तो अनिकेत ने comment करके बताया है कि नवंबर में पढ़ता है which is absolutely correct और अनिकेत ने बताया 5 नवंबर तो अनिकेत काफी updated रहते हैं and Google search करने में भी काफी माहिर हैं तो 5 नवंबर को पढ़ता है विराट कोली का birthday और exact बताऊं तो 5 नवंबर 1988 विराट कोली का है birthday तो उसे आप से वो अभी है 33 years के अच्छा कोली का highest score क्या है in ODI one day international cricket में विराट कोली का highest score क्या है one day international में विराट कोली का highest score क्या है comment करके बताऊ फैटा फैट जब तक all students join करते हैं so around 15 students joined our live session तो उमीद करता हूँ कि आप और भी student के साथ हमारा ये वीडियो share करेंगे live session जो हमारा ये चल रहा है इसको please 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 जादा जादा share करो we want की most of the students those who are studying in government schools or private schools and those who are staying staying in JJ कलोनी बवाना ये quiz उनी सारे बच्चों के लिए हम चाहते हैं जादा से जादा बच्चे चाहे वो ग्यानकुच के पार्ट हों ग्यानकुच फैमिली के पार्ट हों या ना हों वो इसको ऑचराइवल पाकिस्तान पाकिस्तान के रिएकन्स्ट है विराट कोली का धियस्ट रॉंच अच्छा तेस्ट स्कोर है कि an धीनकुच करेक्ट में यहूप यश्ट कमी तो में तो साई यह तो शीवब्शस द्युप कांधी कईनको ने आंसर किका में विराट कोली का हाइस स्कूर है 253 जो कि बिल्कुल सही है और था अगेंस साउथ अफ्रीका तो साउथ अफ्रीका के अगेंस विराट कोली ने 253 254 रन स्कूर किये थे जो कि उनका है हाइस स्कूर इन टेस्ट करके अच्छा जैसा मैंने ODI से पूछ लिया टेस्स से पूछ लिया तो obviously T20 से भी मैं भी पूछूँगा तो ये बताओ T20 क्रिकेट में विराट कोली का हाइस स्कूर क्या है अब दो रह्माने बता शिवम बता रहे है 91 हाँ कृष्णा का या पाकिस्तान शिवम का है 94 94 सो हाँ T20 में 94 है 94 not out against West Indies सो विराट कोली का T20 में जो हाइस स्कूर है वो है 94 not out against West Indies अच्छा ये कोशन तो बहुत सिंपल है जो मैं अगला पूछने वाला हूँ वो कोशन बहुत ही सिंपल है और मैं उम्मीद करता हूँ कि सारे के सारे तुरंत आंसे बताओगे विराट कोली की वाइफ का क्या नाम है विराट कोली की वाइफ का क्या नाम है ये तो बहुत ही difficult question लग रहा है मिरको विराट कोली की वाइफ का क्या नाम है अनुश्का तो शिवम राज ने सबसे पहले आंसर दिया कलीम ने आंसर दिया आसिफ ने आंसर दिया दिपिका सो नहीं correct answer है अनुष्का शर्मा 15 students joined our live session तो अब time आ गया है आज का quiz पूछने के लिए लिए उससे पहले मैं ये भी पूछना चाहूँगा कि अनुष्का शर्मा की जो last movie है उसका क्या नाम है जिनमें उनने lead role play किया है उनकी last movie का क्या नाम है अनुष्का शर्मा की जातर students answer दे रहे हैं अनुष्का शर्मा which is correct हान जी बिल्कुल सही है कि अनुष्का शर्मा है विराट कोली मैं कहा रहा था विराट कोली की wife हान सही है जीरो कली मश्रुफ काफी movies देखते हैं एक ने तो पीके काशिफा ने पीके बोला है नहीं काशिफा पीके नहीं जीरो is the correct answer तो चलिए बहुत हमने records की बात कर ली बहुत सारी चीज़ों की बात कर ली और मैं एक records की अगर बात कर रहा था तो ये कोड़ चीज़ बताना चाहूंगा कि विराट कोली जो हैं उनके पास record है उन्होंने सबसे ज़ादा 150 प्लस रंस स्कोर की हैं as a captain in test cricket जो विराट कोली है उन्होंने test cricket में सबसे ज़ादा 150 स्कोर की है और वह किये उन्होंने 9 times विराट कोली ने test cricket में 9 times स्कोर किया है 150 plus scores तो अब आ गया है आज के quiz पूछने का time तो अब आपको स्क्रीन पे देखेगा आज का quiz आपको स्क्रीन पे आए वे question को पढ़ना है ध्यान से और मुझे comment में बताना है कि क्या है आज के quiz का correct answer तो जादा जादा student हमारे license में जोड़ चुके हैं तो क्या है आप तयार तो आज का ग्यान कुझ डेले क्वेज ग्यानो पीडिया विन एक्साइटिंग प्राइज एवरी दे टू पीम जिसका टॉपिक है विराट कोली और इस रिकॉर्ट का question ये रहा आपके स्क्रीन पर तो आपको मुझे comment में बताना है तो मैं question explain कर दू विराट कोली ने वन डे इंटरनाशन में वैसे तो खेले हैं उन्होंने 254 मैचेज 254 मैचेज खेले हैं लेकिन जो मैंने पूछा है आप से वो पूछा है कि विराट कोली ने 253 मैचेज में कितने रंस स्कोर किये हैं टोटल इन वन डे इंटरनाशनल क्रिकेट सो पीतम का आंसर आया है 12,169 और भी स्टुएंट्स का आंसर का मैं विकर रहा हूँ वेट कृष्णा का आंसर आया है 12,169 ओके सो थोड़ा सा आप सभी मैं बता दूँ पीतम आप अपना आंसर अब चेंज नहीं कर सकते थोड़ा सा अगर्धियान से पढ़ोगे कोश्चिन को तो कोश्चिन में लिखा हुआ है टोटल रंस स्कोर्ड बाइ विराट कोली इन वन डे इंटरनाशनल क्रिकेट ओडियाए मैच में वन डे इंटरनाशनल में कितने रंस स्कोर किये हैं विराट कोली ने टोटल लेकिन इन 253 मैचेज अगर नीचे कोई इमेज मैंने एड करी भी है तो कुछ तो हिंट है वाँ पर कुछ तो क्लू दिया हुआ है मैंने आप सभी के लिए जैसा आप देख रहे हुँगे विराट कोली का स्कोर हिडन है जैसा आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे कि विराट कोली का स्कोर है हिडन तो शिवम ने भी कहा है 12,169 एज अ प्लेयर तो 12,169 जिन्हों ने भी 12,169 आंसर किया है मैं उनसे फिर से कहना चाहता हूँ कि आप एक बार स्क्रीन पे कोश्टन को ध्यान से पढ़ें लिखा हुआ है टोटल रंस स्कोर्ड बाई विराट कोली इन वन डे इंटरनाशनल क्रिकेट इन 253 मैचेज मैं फिर से रिपीट कर दू इन 253 मैचेज सो प्लीज कोश्टन को ध्यान से पढ़ो और कॉमेंट करके बताओ कि क्या है आज का आंसर सो जाता स्टुनिट ने आंसर किया शियोम राज ने लिखा है 12,000 सो अभी तरह मैं बता दूँ हम लोग जोड़ेवें लाइफ सेशन में किसी ने भी करेक्ट जवाब नहीं दिया किसी ने भी करेक्ट जवाब नहीं दिया सबसे पहले आंसर दिया था प्रीतम राजपूत ने 12,169 तो जिन्होंने भी 12,169 लिखा है मैं उन्हें बता दूँ कि आपका आंसर गलत है कलीम अश्र लिखते हैं 63 कलीम आप जो भी काम कर रहे थे जो भी अर्जेंट वर्क कर रहे थे होंवर्क कर रहे थे खुछ भी कर रहे थे आप उसी यों करें क्योंकि क्रिक्ट में आपकी नॉलेज बहुत ही कम है ऐसा प्रतीत हो रहा है सो प्रीतम कह रहा है कि क्लियर शो नहीं हो रही इमेज अच्छा इमेज शो नहीं हो रही सो मैं थोड़ा इमेज के पास जाता हूँ और आप मुझे बताना कि क्या इमेज क्लियर शो कर रहा है मैंने उसमें score नहीं लिखा हुआ मैंने score पे question mark लिखा हुआ है क्या अब clear दिख रहा है आपको जाता इस student ने answer लिखा है 12,169 जो की है incorrect पीतम राजपूत ने अब answer लिखा है 12,162 बड़ पीतम अनिकेत लिखा है 2,001 2,007,35 सो चलिए ठीक है अब जानते हैं आज का क्या है answer तो अगली screen पे आएगा आज का answer और answer को जानने के लिए आए अब जानते हैं आज के quiz का answer और यह रहा answer तो answer है 12,162 विराट कोली ने जो लास्ट इंटरनाशनल वन डे इंटरनाशनल मैच खेला है वो खेला है अगेंस्ट इंगलेंट और जहां पर वो आउट हुए थे 7 रन बनाकर 10 बाल्स तो आपको क्या करना था जो भी इंटरनाशनल क्रिट में विराट कोली कहा है टोटल स्कोर जो कि है 12,169 उसमें से 7 रन माइनस करना था तो answer होगा 12,162 जो correct answer है वो है 12,162 आशा करता हूँ कि आप सभी को आज का quiz आया होगा पसंद अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल घ्यान कुझ फिर मिलते हैं आप सभी से कल एक नए quiz competition के साथ तब तक के लिए पढ़ते रहें COVID से safe रहें घर पर ही रहें सुरक्षित रहें बाई बाई टेक कियर बाई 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 आज है 19th of Jan 2022 2022 So I hope आप तयारी करके आए और आपको topic परे से बता दिया गया है And this is the question from reasoning And Indians की reasoning का भी अच्छे हुथी है So हमारे viewers की भी I hope बहुत अच्छे reasoning होंगी Because we all are Indian So आज अमन सब नहीं है So इनके absence में मैं इस चीज़ को लाइब कर रहा So आपको बहुत मसा आएगा Coffee परे लेकर बैठना है Because if you have a mind-resolventing position के चीज़ों को So बहुत सब्सक्राइब को ज्यादा टाइब तो प्लीज Pan और coffee लेकर बैठना है And please ask your friends Brothers, sisters To join our life quiz ताकि उनको भी कुछ सीखने को मिले Yeah, answer आपको उनके साथ शेर नहीं करना है Because आप फिर बिनर नहीं बताएगे So I hope So That you all ready And how many subscribers? 5 So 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 प्रश्ट करें जॉर्ण जॉइन इस प्रेश्ट ऑगे में प्रजुश्य करते हैं और आपके सामने प्रेश्ट करते हैं इक टेक्स अलौट अफ प्रेश्ट वहास्ट तो प्रेश्ट ऑप फिश्ट आपने किया ही होगा पर एक बार confirm कर देना अगर आपने नहीं किया हो तो तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है हमारे स्टुडेंट्स को क्योंकि आज थोड़ा सा लाइब जो है लीफ हमें शुरू किया है थोड़ा टैक्मिटल इशू था वाइपाई का इशू यह हमारे आता रहता है कभी कभी रिसोर्स पर संस्टी कभी होती है कैमरा में नहीं आते हैं तो अकेले यह साइसे जर्णा मुश्किल होता है आमन सरे इस वाइन आड़ी तो यह एक्स्पिश्यम्स नहीं है नाइप का तो वुझे एक यह आवश्यक्ता पढ़ती है आपको मैं फिर से बता दू आज का जो टॉपिक है ब्लड रिलेशन और मैं इस अच्छे तरह से जाता हूँ कि ब्लड रिलेशन को साल करने में लड़किया बहुत में पास होती है तो मैं जतने भी बीवर से हमारे उनको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इसी लड़गी के साल बहुत हैं कि वह आपको इस प्वेशन को जल्दी साल करने में मदद करेगी तो आप तो समझे के वह प्वेशन की साल करने में लड़किया ब्लड रिलेशन है और आपके रिस्टिंग अबिल्टी किस तरह के है वह आधम इस लाइक्वेस्ट की मदद से समझ सबीगी तो बी रेटी अभी तक हमारे पास अरांद 5 और 6 7 7 तो धीरे धीरे संख्या बढ़ रही है और कोई बात नहीं कुछ देल पर नहीं आते हैं तो आप सब इसाथ लोग के साथ हम तो कंटीनिव करेंगे विकॉज वी और हमनु तो अनदर वर्ट तो कल के हमारे विनर्स का विनर्टोरी दीने मुझे यह पता चलाए करें तो देखो हर्ट प्रेशन का आंसर होता है तो अब उसको सीखने की कोशिश करोगे तो इसको सब्सक्राइब और हाट प्रेशन का यह पाइना होता है कि आपको नहीं चीज़ चीज़ सिखा जाता है जो आपने पहले कमी नहीं सीखी और वह आपके लिए बहुत जादा एजी बन जाता है तो आप पूशिश करो कि हाट प्रेशन को छोड़ना चोड़कर आप उसके साथ थोड़ा सा वक्त बिताओ थोड़ा सब्सक्राइब करने की कोशिश करो और जब आपको आपका दोस्त बन जाएगा तो आपको बहुत अपको बन जादान जाए तो उसमें अकसर एसे वरिशन पूच जाते हैं और मेली जब आप आप सेट्मिशन के लिए जाते हैं तो उसमें पी कभी-कभी पूच लिया जाता है एक या जाता है अग मीं कब्लड रिलेशन के उपद होता है कुछ और में कि सब्सक्राइब राइब राइब 10 So I think we should start now because we don't have our style और आप लोग भी कांकी देव से वेट कर रहे Thank you so much for waiting अब हम finally हम शुरू करने जा रहे हैं आपके सामने question present करने जा रहे हैं आयके हैं आप कापी और पैंस आप मेरे के बैठें ताकि आने बाद question जो है आप तुनंत कर सको ठीक हैं और अभी अभी जो लूप हमारे साथ जुड़े हैं मैं आपको बता लूँ हमारा आज का topic है blood relation और यह आपके reasoning ability को बढ़ाने के लिए होता है आप इसके साथ तुमार देनी प्रैक्टिस करें आपको मज़ा भी आएगा और आप कॉपटिनी एक्सांस को आसानी से प्रैक कर सकते हैं तो हम थोड़ी देवी में शुरू करेंगी और इस बैटल की आप किसी लगई के साथ बैठों विगोज हो सकता है आप बिना वन जावन की मदद से अधर्वाइस मुझे आपकी अभी अभी पर पूरा विश्मास है आप खुद से भी कर सकते हो तो हम पीना गई? 15 15 सो क्या आप हम शुरू कर सकते हैं अब बताई ये लिकर की क्या आप हम शुरू करें क्या दिसी को पुछ जाणना है आज के क्विश्टे बारे में या डारेक्ली हम प्वेस्टन पर चलें क्रिश्णा कहरा है येस यूसूफ स्टार्ट प्रिश्णा येस तो हमारे सब्सक्राइबर पूरे रैडी हैं कापी देज से ब्रेट कर रहे हैं आयकें थैंक्यू कि आपने आयू हम लॉट्स पेश्टन आड वी अप्रिश्टन नाव वी अगुग तो प्वेस्टन प्लीज तेक यूर पैन ब्रुटन आपक़ आजब दो कर सक्थे सु直接 क्षेन पहले स्कुम्न आपक्यूं क्लियर क्या सब्सक्राइबर जल से जल बना दें कि या स्क्रीन क्लियर आपको दिखाई दे रहा है कि कुछ बच्चे कह रहे हैं नहीं कुछ बच्चे कह रहे हैं या स्क्रीन करने को तो अब आप बताईए कि क्या स्क्रीन विजिबल आपको अच्छे से क्लियर की है कि इसके लिए आपको क्लोजर आना पड़ेगा थोड़ा सब्सक्राइबर एंड हमें फोकस करने पर सब्सक्राइबर तो अब जितने भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं प्लीज एक पर बीप्शोर कर लो कि सभी को स्क्रीन विजिबल हो तभी हम क्वेशन पर आएंगे तो आप सब्सक्राइबर्स पर जाने वाले हैं तो यह आपके सामने प्वेशन अब आपको यह क्वेशन दिखना होगा बहुत बड़े बड़े पॉंट में आपने लिखा है यही एक्स की दो बहने हैं वाई और जै एक्स की दो सिस्टर्स है वाई और जै और डबलू की माता वाई के पिता की बहन है यहां से सुनना एक्स की दो बहने हैं वाई और जै डबलू की माता जो है वो वाई के पिता की बहन है तो आपको बताना है डबलू जै की क्या लगेगी आप जितना चाहिए काई उतना ले सकते हैं लेकिन आपको पता है मिनिंग क्राइब यह हमारा हो है जो सबसे पहले आसर कहेगा ही उट पीदा मेनर तो मैं थोड़ा सा क्लीन कर देता हूं ताकि कंश्यूजर नहूं X की दो पहने है Y और Z और W की माता जो है Y के पिता की बहन है तो आपको बताना है W Z की क्या लगेगी या पर क्या है तो कई नहीं सारे लोगों ने आंसर दिया है कजन भूआ बहन तो कापी सारे वीवर्स आंसर कर रहे हैं और अलग-अलग आंसर आ रहे हैं तो आप लोग ट्राई करते रहें आपके पास 30 to 40 सेकंड्स का ताइब और है और है नाव आफ्टर 30 और 40 सेकंड्स वी बिल डेक्लेर दा आंसर की इसका आंसर सही क्या है और कैसे आईगा So please keep trying और दो दो बार कमेंट ना करें क्योंकि अगर आप दो बार कमेंट करते हैं तो your answer would be disqualified बहुत ही आपका पहला या दूसरा आंसर सही नहीं आपका आंसर डिस्क्वालिपाई हो जाएगा अगर आप दो कमेंट करते हैं तो बहुत ही जल्दा हम आंसर बताने वाले प्लीज ट्राई अगर आपने नहीं दिया आंसर अभी तक तो ठीक है तो अब हम आंसर एक्स्प्लेंद करने वाले हैं ओके तो भी आप वर अभी अफिया अफिया अपने पाले माणा है वाले के पता भी क्या है बहन है तो आपसे पर शक्किया पुछा गया था एक बार स्वेंद पीछे करके कि टेखने हम हैं कि आप से पूछा ब्याना डवल्यवाइट की है के तो हमेशा ब्रदर शिस्टर्सकों ब्लकुल भी डिट्र को साइट लितले तो देखो जो डवलों की मदस्ट मिद्ट है और यके पातर है एक के आप तो आप से question क्या पूछा दिया था डबलू वाई की क्या है इन दोनों का रिजेशन पूछा दिया था तो यह साइपाई साइप इत्खा हुआ है तो आप समझ जाए कि sister है देखिए cousin sister है तो answer सही जो है वो है cousin sister ओके डबलू वाई की cousin है हाँ ठीक है तो आपको आज का question बहुत पसंद आया होगा एंड कुछ सीखने को मिला होगा अगर आपको कुछ भी डाउट है इसमें समझने ही आ रहा है तो आप कॉमेंट करिए we will make a topic on this chapter ठीक है तो अगर आपको कोई भी डाउट है इसके अंदर तो आप ज़रूर से कॉमेंट करिए हम इसके उपर पूरा एक topic बनाएंगे ताकि आप competitive exams में ऐसे questions को easily solve कर सको और कम टाइम में solve कर सको अब सब्सक्राइब करेंगे तो आज के लिए बस इतना ही और अपको कल भी इससे करेंगे से हमारे साथ चुरेंगे तो थाइंक यू थाइंक यू वैरी मच आप सभी का ओडियंस का फिर से स्वादत है और आज है डेक 20 जैनवरी 2022 और आज का topic बने पारा है हमारा ताज महर आप सब्सक्राइब करें से सबस्क्राइब में, मैं, मैं कुआ है। बित्रत देख रहा हूं कि अभीत्रत हमारे लाइस्टेशन है उसमें प्रेसारे सुड़े लगता है हमारी वीडियो को शेयर करें चले हैं होट साथ इसलिए लाइस चाहिट है तो जलतेर भी वीडियो की शेयर करो और वॉट्सटेशन और जाधे लुट्सट परणि वहारी है आउसकी एक्सक्रीशन और बहुत इसक्रीफल कॉश्चन वाइसके कुछ उसक्तर यह आप शबागा थे और यह चुश्प श्युट्स बीचिशन पर है और यह जब विच्ट जो जेरे करोड़ी बवाया जेरे करोड़ी के हम दो रन करते हैं for last 4 years and so we have out होगा है हमारे 8 साल जाकर हम girls school and women school strategic classes प्रवाइड करते हैं and strategic के साथ साथ basic integrity पर बहुत क्या जाता है so अबर आप में से कोई घ्यान को जोइंग करना चाहता है so class 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 you can visit our center and आप admission दे सकते हैं बहुत ही nominal fee पे हां पे education प्रवाइड दी जाती है साथी साथ जूठागा अज़ी आपको joint पर सकते हैं if you want to learn strategic so please जादा जब वीडियो की link हमारे अप्रेशेट्स का शेयर किन लिए around 10 student joint पर च्केंश राइट में आप सो आसा कोशन में को होने वागा है ताज महल ने उड़को है तो अच्छा कौन कौन से student आवरा ताज महल भूने गया है बगदा तो मैं एक मैने गजना चाहे है एक एक मैने पहले ताज महल भूने लेया था and it's very beautiful palace ताज महल आपे से कौन से सुट्स ताज में हुझने गयव है आ सो गेवेड़ इस से की टाइम हो रहा है कोशन तो दो तो ताइम हो रहा है याज लिए रखने जादा पार्समें तो यह वैसे हमने योट्यूब के पोड किया था एक वोटि करवाई थी कि कि एक टाइप्स होनी चाहिए तो जात है इस तूट्स ने टूपीयर पे वोड़ किया था आप टेंट इस्टूडेंट्स जोनों के हमारे वाइस से जुट गर ही है तो आप टेंगे इस तूट्स से रिप्रेसिग सबसे पहले तो वीडियो लाइक करो अपने फ्रेंट के साथ अपने काम लियां अब इसके साथ यांकों जिदे जी दो कजे एक कोईस लेकी आता है एक इक इस पर प्रेंट कोईस लेक आता है और आज साथ टॉपिक है हमारा वो है विद्दाज में अज़र अज़े चलो ठीक है कि कोईसर आने कर आने के जिस चीजे हैं जो आपbnete से sector करते हैं कईसी सहाल करना चाहते हैं तो पेहले पच़के से स्क्रीन के लिए काम आछ Phoenix IP वे दिख रहे हो तो पहले विद्देंट की विताव में जाओ और वीडियो क्वालिटी में जाका कर दो उसको थोड़ी हाइड की वीडियो है तो सेवेटी आपको रही नियुक्त कर लो आज जो कि विडियो पे है वो फ़रा प्रड दिद्धा है स्क्रीट त्लियर नहीं था तो जो लाइट वहें कि आपको हमारी स्क्रीट ठीट है है मnd माधोचें हं प्लोप के वेजा हुआ है क्या आपको में हमाली इसके और में काफोन बाव इस जेह कोरौन है श्क्राइद में हैं खिल्की करौन विश्थild हो अ ten पिल्मेट काफी करते वजी ऀलिख के कफी आप क्या है तर्लि टिस न तल रहे तो पाव फुरा पुरा पुरा तो यह दा रहा है विद्धा आप पर इस पैसे इंटी प्रदाएं कि क्या आप पुर्स पर प्रप्रिक पर कोश्चनस था हैं यह यह दिद्धर है टिए सब्सक्राइब हो आप प्रवाड गार रिस्राइब करें यह दिद्धर प्रफ्राइब इस पर अपयार वार खूर्फ्राइब एंट रीष एंटुए यू तो ग्यारा स्कूर केमाने लाइसे चल्ड ठीक है। कुछ बेसि इसे कुर्शिंट से स्टार करते हैं आज इसके विज्ट कर देखेगे। परोगेरना कुर्शिंट है कि अगशनलेशन इंग्राइशन विज्ट प्राइशन अपिताज महें। किस student को इस question का answer बताएगा? हम देखे हैं कि अगर आप सभी आज के कोईश के लिए पिर कुछ बेपयर करके आए है कि नहीं आए तो आज के कोईश का जो प्रैक्टिस कोशिट, पहले आप करने कुछ प्रैक्टिस कोशिट और उसके बाद आए ने कोशिट के उपर क्योंकि इस सिर्फ जरुए नहीं कोईश के लिए हमें अपना जनल नालेश कोईश करना है आपको भी और भुजे भी तो पहला question यह है आप सभी से एन जनल question कि what is the English translation of the Taj Mahal? Taj Mahal का English translation क्या है? आप सभी के पास मेरी voice आ रहे है? तो गुच्छद देवी ताज में नहीं मैंने कुछा Crown of Places शिवग्राच Crown of Places नहीं Crown of Palaces Crown of Palaces यह था है पालेश not Places खुश्पुकुमारी नहीं आप सब्सक्राइब किया है 7th wonder of the world मैंने खाँ English में translate करना है ताज नहीं को उसका current answer है Crown of the Palace Crown of the Palace ठीक है अच्छा second question यह तो कॉर्टी simple question है ताज महल किसने बनाया था? ताज महल किसने बनाया था? यह तो बताओ ताज में आपको सुपातिमाजहरा और मुश्पुने आंसर कर दिया है शाह जाहने बिल्कुल से जवाब यह तो हो गया अच्छा आपकोजे यह बताओ ताज महल का निर्माण कब पूरा हुआ था? ताज महल का निर्माण कब पूरा हुआ था? शाह जाहने का परवाय आचरणी के मेरी वर्टु सब नी सही आसर दी है लेकिन आपकोजे यह बताओ कि ताज महल का निर्माण कब पूरा हुआ था, इसका अंसर क्या हो रहा सो 1653, 1653, 1653 1853, 1653 बने लिदी 1632, 1653 1653, 1653 जालत तर सुर्ट लिख रहे हैं 1653 सो मैं इसरों बड़ा हाई डेट हूँ कि मखबरे का निर्मार्ट अनिवारे रूप से 1643 में पूरा किया गया था लेकिन परियोजना कि अन्य चर्णुप में काम 10 वर्चु तक जारी रहा माना जाता है कि ताज में कॉप्लेक्स 1653 में लावर 22 मिलियर रुपे होने के अनुमानी प्लागर पर पूरी तरह से खुड़ा हो चुका है तो 1653 इसकी करेंट आंसर तो सत्या पीबर ने कमिट किया है 1631 जो की गूगल से सचिया हुआ आंसर पूरी तरह से अगर आपको सब कुछ देखें उसकी कॉप्लेक्स और अगर के बेल तो 1623 में वहां था पूल लगा तुरा काभली अब आते हैं हम लोग आगली मश्रिक्स करने के लिए कि ताज में के वास्तु कार कौन थे ताज में के आर्फिटेक कौन थे आपको आर्फि आर्फिटेक का नाख बता रहे हैं आपको मुझे पॉमेंट करके बता रहे हैं कि ताज में के वास्तु कार यानि आखिपेटेक का नाख रहे हैं ताज में के वास्तु कार आखिटेक कौन थे ताज में के वास्तु कार आर्फिटेक कौन थे? अगले कोशन के आखिए हैं अगले कोशन के आखिए हैं इन कॉमेंट सेक्षिन चैट में बताएं कि शाज हमां था तंक्रिट ने पूरा नाम क्या था? अगले कोशन के शाज हमां था? सब्सक्राइब कोशन के शाज है कर दो टूरा नाम क्या था? सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो कर दो तो ऐसे हिमाई लाइजिशन, लाइबर्स कॉमिशन को जॉइंट करते रहें, हमें भी पढ़ने रहें, खुर भी पढ़ें और देज दुन्या को पढ़ाएं तो फुल नेक आफ शाह जहां, प्लीज कॉमेट करके बताएं, शाह जाह का पूरा नाम तो फुछ शुरेंट्स ने आंसर किया है, अलायजाद अभुलमुजफर शाह अधुदीर मुहंबर शाह जहां तो बिल्कुल सही जवाब, सभी शुरेंट्स बहुत अच्छे से गुबल संच कर रहें कॉमेट्स के आंसर कर रहें, क्योंकि इतना बड़ा नाम तो आपको उनवीद करता है कि नहीं याद होगा, शाह जाह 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 जिसे मुझे भी और आपकी भी आप सभी को शाह जाह कर याद होगा, बट यस, यू और शुरेंट्स कर रहें हो, उनका फुलने वो गलकुल सह आई, तो वो है मकबरा, जो मकबरा है, वो है ताज का, ताज परेसर का एक केद्रविंदू, तो अब, अब हम करते हैं, आज के quiz competition का main question है, जो कि काम इजी question है, तो प्लीज, अब रेटी हो जाओ, अब आ रहे है आज का quiz commercial question, तो मैं पिटसे बुछ बता दूं कि जो भी student सब से पहले answer करेगा, वो होगा हमारे आज के quiz competition का winner, एक बहुत ही basic, बहुत ही simple motion आने वाला है, आपके spin पर, जो चांद से request करोगा, तो इस screen पर focus करें, एड इस स्विट से request करोगा, कि आप मुझे comment session बताएं, कि क्या आपको स्विक clear visual है, क्लिर दिक्राइश स्विक आपको, अ आपको इस ताजगेल का English translation, ताजगेल इस ने बनाया, ताजगेल का इमार का हुआ, ताजगेल के वास्तुकार को थे, फुल ने मख्षा चहां, ताजगेल के पूरे परिशका के पर रिदू क्या है, we have discussed all these questions with you all, so मिद करता हूं कि आपकी general knowledge में बड़ोती भी होगी, जैसे के राती है, so आए अब देखे हैं, आज का question क्या है, और बहुत ही basic question है लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको question आते ही comment करना है, and make sure कि आप बाखी students से जादार जल्दी response करे, the person who will answer this question, सबसे fast, सबसे fast जो answer करेगा, that person, that kid will be declared winner of today's quiz competition, so are you all ready? do let me know in the comment section, are you ready for today's quiz, so here we go, so आज का question जो कि है, ताफ भी simple, आप सभी को आता हो बाइस्ता answer में यह उम्मीद करता हो, but it's all about speed, competition is all about speed, आपकी जितनी अच्छी रहेगी speed, आप जीतेगे आज का ग्यान को जेली quiz, so kind of so much सभी को, जो भी आप पिछले कई दाइसे हमारे को को इस कमश्रें part speed कर रहे हैं, आप सो भी सब्सक्राइस करदा हो, कि हमारे को इस कमश्रें को popularize करें, इसे share करें, और भी स्विप्ता share करें, उन्हें पताएं कि क्यान कुछ, बेली quiz क्याता है, तो बाकी जो भी आपके side party है, friends हैं, उनको भी पूले की part speed कर सकतें, there is no age limit, आ 1, 2 and 3, जो भी सिते पहले comment करेंगा आपको आपस्ता बिनर, आगरा भाट्य राजे उत्रप्रदेश में किस नथी के तड़ पर इसके एक नगर है, आप भाट्य है, आगरा भाट्य राजे हैं उत्रप्रदेश में किस नथी के तड़ पर इसके एक नगर है, So, come on, come on, जद्धिल का आँसर दो, आगरा भाट्य राजे उत्रप्रदेश के इस नथी के तड़ पर इसके एक नगर है, Time is running out guys, time is running out, प्लीज द क्लिश्ता है आखे मोशीप का नचरीं का सो जल्डे जल्दी दी चल्दी तनि असे अ से आश पर तक आयशत असर अासिव नेहीं किया नेकेथ को शीवमराज एक्ष जल्दय को आंसे एक परपीशिनों इसे प्रफिशी ने बंदूनों ने बनाया था तो यहांबर कोच स्कूरिक्स और आंसर करें नमारे कोशन के तो तो प्लीज आंसर मी आंसर मी कि आगरा भार्तिय राज्य उत्रप्रदेश में किस नदी के तट पर इसके एक नगर है आगरा भार्तिय राज्य उत्रप्रदेश में किस नदी के तट परस्के एक नगर है आए आप जाते हैं आसर मी कोशन का आंसर जो में पता कि पोसुबर स्कूर्ट्स ने आंसर दिया है यमुना अखिले शेवब राज खुश्बू लड़े अकिनिके कासिफार आईशा खुश्बू भगर देर अखिल कुमार अखिल कुमार ने लिए लिए तो अखिलेश आप हो जाते हैं आज के लिए कि आपने दो बार कॉमिट किया अंसर तो सौरे आप हो गए आज की कॉमिशन से बाहर जो भी स्कूर्ट्स पचे हैं उपके अंसर के विशिक के हम लोग जर्ज करेंगे कि क्या है आज के कुश्ब का तरेक आंसर आज के कुश्ब का जो तरेक आंसर है वो है रिवर यमुना जो कि जादर स्टेशन जादर स्टेशन ने साल स्टेशन ने करेंग आंसर दिया रिवर यमुना आज इस स्रीटी ने बैंच उप धी रिवर यमुना इन इन नौर्टिन स्रील अफ उट्रप्रदेश इंडिया इस 378 किलो मेंटर रेस अप दी स्रीट कैपिल लगनौ 208-206 क सब्सक्राइब करते हैं तो नहीं दिखली से 206 km दूरी पर इसके थे हमारा अगरा तर्टाज में 58 km सब्सक्राइब मतुरा और 125 km नौर्थ वालियन तो उम्मीद करता हूं आप सब्सक्राइब को आया होगा आचे को इस प्रमूरेशन में वह अमती ज्यादा गल्दा और वह की सिर्पल कुषिट था आचे क्विस के लिए कि जो हमारा मंते को इस प्रमूरेशन को वो थोड़ा तो नहीं दो गया था और यांकुष दे लिए को इसका हमरे बोटी बहें कि हर जिर्कोल ना कोई बच्चा विबोर्ट जीते प्राइब जीते आप्स्पेट करें और और प्लीज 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 स्रेशेथ वारिस से लचे स्रक्षीत रहें फिर बिलते हैं आप से भी से एक नहीं खुशिब के साथ तब तक लिए टाटाएबारा रहें तो हम लोग फॉन से ऐसे ही लाइव कर रहे हैं सामने तुम्हें दिख रहा होगा मेरा लाप टॉप इसक्रीन विजिबल है ना क्लियर आइधिंग बेटर विजिविविटी होगी आज चो कॉमेंट करके बताओ सबको स्क्रीन अच्छी से दिख रहे है ना आज का टॉपिक किस को आता है सलमान इस आसकें कि आज का टॉपिक किस को किस को आता है तो पहले हम लोग सोच अच्छा आज का टॉपिक है गया वैसे टॉपिक फॉर 21 जैन 2022 एज लॉजिकल रीजनेंग, कोडिंग और डिकोडिंग जितने भी स्टुएंट्स लाइव सेशन में जड़े होगे प्लीज हमारी वीडियो को शेयर करो लाइक करो, कॉमेंट तो करी रहे हो पूजा, रिसर्च फॉर यू, शिवम, मुझे नहीं आता, समवन रोट की मुझे नहीं आता कोई नहीं हम लोग थोड़ा एक्स्प्रियेंट करेंगे, हम लोग एक्स्प्रियेंट करेंगे कि एक्च्छ में लॉजिकल रीजन होता क्या है और उसके बाद कोशन आएगा, पहले तो ज़्यादा ज़्यादा बच्चे जॉइन करो सेशन को ज़्यादा कुछ पर मंटे से हम लोग ऊफलान क्लासे स्टार्ट करेंगे, तो जो भी इस्टूरेंट क्लास फूर्ट, फिर्थ, उस्ट, इट, नाइट, नाइट, टेंट के स्टूरेंट के स्टूरेंट से हैं, उन्हें मैं ये इनिफॉर्म कर दूँ कि और ग्यानकुन्च पहर, from Monday onwards, we are starting offline classes, तो आप सभी को जो आपके ताइम से उस ताइम पर घ्यानकुन्च विसेट करना है for classes. सर कल का विनर कौन है तो शिवाम कल के विनर तुम हो शिवाम राज कल के विनर है अकिलेश ने वैसे सबसे पहले कॉमेंट किया था बट उन्होंने नियु दल्ली भी कॉमेंट किया और मैंने पहले ही का था कि अगर आप करोगे तो आपको इलिमिनेट कर दिया जाएगा तो शिवाम राज के हमारे कल के विनर सु पांच इस्टोनिट जॉइंट कर चुके हैं और मुझे उम्मीद है कि जादा जादा इस्टोनिट जॉइंट करेंगे तो प्लीज शियर कर दो सोनिया गुड आफ्टरून, गुड आफ्टरून सोनिया सु शिवाम मैंने बता दिया कल के मिनर तुम ही हो सर मुझे नहीं आता अनिके अनिके कोडिंग डिकोडिंग के लिए सिर्फ एकी चीज आने चाहिए वो है A2Z A, B, C, D, E, F, G यह I think तुम्हें चोड़ जब तुम और छोटे थे तभी से आता होगा तो अगर तुम्हें A to Z आता है A की A, B, C, D को नहीं हम लोग नंबरिक दे देते हैं A को 1, B को 2, C को 3 और उसी को ध्यां में रखते हुए और अपना कुछ common sense, logic लगाकर हमें coding, code, decoding type of questions को solve पढ़ना होता है तो थोड़ा सा basic बता हूँगा और उसके बाद question पर आएंगे हम लोग जो आज का main question होगा तो before that उससे पहले जो भी session में जुड़े हो प्लीज like कर दो हमारे इस live session को and video की link share कर दो in your friends group family group and whatsapp status पे तो 8 likes आ चुके है so उम्मीद करता हूँ देखो थंड बहुत है तुम्हार ले भी मेदे भी तो अगर हम लोग regular 7 बज sorry इतने थंड में रोज दुपए 2 बजे से 3 बजे के बीच में तुम्हार ले होसा इस जिवे। कर दो सली हमें अधिसर कैसे मिलेंगर मैंट कर में जादां लाइक ऊंगी जादा přाप्रिक्षों कि जादा ओँजों के नउसम pont NJ कि परूंच तो हमiments अगे जोगे वीर दांक कि Yankun jailer quickly पोहुच रही है आज है फ्राइडे सो आज चांसे नमाज के लिए गए वे हैं लेकिन कोई नहीं जब तक चांसे राते हैं तब तक शायद हम लोग एक क्वेज कंडर्ट करवा चुके होंगे और में भी हमें आज का विनर भी मिल चुका होगा तो अर्जुन भी जॉइन कर चुके हैं अर्जुन शाह सोनिया आईशा गुड़ आफ्टर नून एवरिवन गुड़ आफ्टर नून तो पीछे से स्टेटिंग मशीन की आवाज आ रही है बट कोई नहीं क्या करें रिसोर् आइटी को इंप्रूफ कर लेंगे ना और ख्लियर हो जाएंगी चीज़े आट लोग जुड़ चुके हैं अच्छा प्रिंस है तो हाई प्रिंस गुड़ आफ्टर नून काशिफा गुड़ आफ्टर नून आईशा गुड़ आफ्टर नून आईजे के लमन ओ पी क्यू आर एस्टी यूवी डबलू एक्स वाई एंड जैड यह 26 अल्फाबेट लिखे हुए है और उन सबको नम्बरिंग की गई है जो ए है वो है वन बी टू सी थ्री डी फोर ए फाइफ एफ सिक्स जी सेवन एच एट ऐसे करके ना नम्बरिंग दि कोशन को सॉल्फ पढ़ने के लिए हमें यह नम्बर्स याद रहने चाहिए इवन यह होगा कि जब अभी मैं कोशन ले के आऊंगा न स्क्रीन पर जब मैं एक्चल कुईज वाला कोशन ले के आऊंगा स्क्रीन पर तो कोशन पढ़ने के बाद मैं तुम्हें यह तो पूछने में उतना मज़ा आएगा तो आहिल आ चुके है हमारे बीच में चल ठीक है तो मैं बता दूं कोडिंग डिकोडिंग में तुम्हें यह जो अलफा बेट्स हैं उसके नंबर्स पता होने चाहिए ए वी वन होता है बी टू होता है और एक कोशन जो अभी स्क्रीन प कहा कि उसे कोडिंग डिकोडिंग नहीं आती तो जिन बच्चों को कोडिंग डिकोडिंग का कोशन समझ में नहीं आता कि कैसे सौल करना होता है उन बच्चों के लिए पहले एक प्रक्टिस कोशन है और उसके बाद आज का कोशन हैगा तो दस से उपर इस्टोंट जोइन कर चुके हैं सभी को thank you so much for joining our ग्यानकुंज daily quiz ग्यानोपीडिया विन exciting prizes every day at 2 p.m. और आज का topic है logical reasoning, coding and decoding तो 11-11 student से request करता हूँ कि आप फटा-फट हमारी वीडियो को like and share कर दे and अब आपके screen पे आने वाला है आज का एक practice question मैं बता दूँ ये एक practice question है जिसका आपको answer भी दिखेगा and उसके बाद हम लोग लाएंगे actual question आज का तो ये है practice को यहाँ लिखा हुआ है ये practice के लिए है अच्छा सभी को screen clearly visible है ना सभी को screen clearly visible है ना जो भी student live session में जोड़े हुए हो तुमसे मैं पूछ रहा हूँ कि सभी को screen clearly visible है ना देखो थोड़ा visibility का हमारे part में issue रहता है बढ़ कोई बात नहीं as we go along जैसे हम daily quiz और post करके रहेंगे हमारी quality improve होती रहेगी सभी को screen clearly visible है ना थोड़ा आगे थोड़ा आगे अच्छा wait wait अब clearly visible है अब clearly visible है please read questions ओके अटल लाल के request आई है कि question को read करने के लिए तो ठीक है अटल जॉइन कर चुके हैं सबसे पहले अटल good afternoon to you good afternoon प्रीतम good afternoon अंजू सभी join कर चुके हैं तो मैं question read कर देता हूँ तो question लिखा हुआ है एक practice question है कि special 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 जो है वो 65 लिखा जाता है in a certain code language what will connect be coded as तो इसका मैं तुम्हें अब आनसे बताता हूँ देखो यह है S अब S देखो किस नमबर पे आता है S तुमारा आता है 19 नमबर पे ठीक है S आता है 19 पर फिर है P P आता है 16 पर फिर है E E आता है 5 पर तो मेरा कहने का यह मतलब है कि जो special लिखा हूँ ना special इसमें हर एक alphabet जिस नमबर पर आता है अगर तुम उन सारे numbers को जोड़ोगे तो वो 65 आएगा तो यह relation है तो इस question में relation क्या था कि जो यह special लिखा हूँ है ना S, P, E, C, I, A, L हर एक alphabet यानि S आता है 19 पर P आता है P आता है 16 पर E आता है 5 पर C आता है 3 पर तो अगर इन सारे numbers जो numbers जिस numbers से यह linked है अगर उन सारे numbers को उन सारे digits को add करोगे तो उसका sum आएगा 65 तो वही अगर तुम connect connect जो लिखा हूँ है C, O, N, E, C, T अगर इनको उसी तरह से जोड़ोगे जैसे C आता है 3 नमबर पर O आता है 15 नमबर पर 15 नमबर पर तो जब इनको जोड़ोगे तो इसका answer आएगा तुमारा क्या आएगा किसी ने comment किया है तो पूजा ने लिखा है 74 खुशी ने लिखा है 74 दिलशाद ने लिखा है 74 गुरुजी तो देखिए दिलशाद जो हमारे फर्स्ट बैच ऑफ ज्यानकोंच के स्टूरेंट है और उनने सबसे पहले इस प्रक्टिस कोश्चन का सही जवाब दिया है ठीक है वेरी गुड़ वेरी गुड़ तो जातर स्टूरेंट ने प्रक्टिस कोश्चन का अंसर बिलकुल करेक्ट दिया है 74 तो 74 है करेक्ट आंसर आज़का ये मेरे लाइप अब चांसर आएंगे मुली के हैं मैं तो लाइब वीडियो कर रहा हूं ना तो बीच में हमारे स्टूरेंट पीछे से बहुत डिस्टर्ब कर रहे हैं बट कोई बात नहीं होता है उन्हें भी पढ़ाई लिखाई उनकी पढ़ाई लिखाई ज़रुरी है वो भी चलता रहेगा तो जातर स्टूरेंट इस कोश्चन का अंसर 74 कर रहा है प्लीज सबसे पहले लाइक कर दो और शेयर कर दो हमारे आज की वीडियो और अब हम पूछने जा रहे हैं आज का क्विज दे दो दे दो चाय दे दो 120 पीच हमारे पीच में चाय आ चुकी है तो जब तक चाय के एक तो स्टिप देता हूं में अब हैं अब हैं अब हैं के चांस है अब हैं मैं पाच मुन दे रहा हूं लाप टोबाटोप वार थेधिक है तीड आ थीज ए फ्रीच में कुछ श्टुइंट यहां कि आ रख़ो कि यहां के रखो समय में रखो हैं आर यहां यही हैं सो बीच में कुछ स्टोइंट्स आ गए रहे हमारे जी के हिल्थ के इंस्टिट्यूट के उनकी नीचे क्लास चल रही है उन्हें लाप्टॉप एंड लाप्टॉप भी है मेरे पास तो अभी मैं को लाप्टॉप नहीं दूँगा जब तक आज का हम कोई कोशन नहीं पूछ ल है तो आप सभी को स्क्रीन क्लेर ले विजबल होगी तो अब आते हैं डोंट मूव क्यामरा प्लीज ओके अठल सॉरी फॉर ओल दिस्टरबेंस और इंकर्वियंस कॉस्ट दू अच्छल में क्या है यहां पर आ गई थी यहां पर आ गई थी देखो चाय आ गई थी मेरे को उस तभी में कोश्ट ले कि आओंगा स्क्रीन सब को विजिबल है ना यह सर्थ तो कासिफा ने लिखा है कि यह सर्थ तो ठीक है ऑन काउंट ऑ वन टू थी आ रहा है आपके स्क्रीन पर आज का कोश्ट जो कि काफी ट्रिकी है तो टेक यूर टाइम एंड सॉल इस इन एस अपको यही कोड लैंगवेज को डिकोड करना है इस कोड को डिकोड करना है और हमें कॉमेंट करके बताना है कि जो ग्यान है G-Y-A-N उसको कैसे लिखा जाएगा तो प्रीतम ने आंसर किया है 7-2-5-1-1-4 थोड़ा पास में करो तो ठीक है पास लिखे जाते हैं तो मैं फिर से कोशन डिरीट कर देता हूँ तो जो कोशन है वो है In a certain code language Easy is written as 5-1-1-7 In the same code language How will ग्यान be written as जो जितने स्टोनें से इस लाइट से जोड़े रहे हैं उन सब से रिफेस्ट कहता हूँ कि अगर आपको यह कोशन सांज में नहीं आ रहा या आपको इसमें हेल्प की रिक्वार्मेंट है तो प्लीज आस्क यूर फ्रेंट्स जो इस only जो इस क्कुररिक्ण का लेख गया वही हुगा वारा आज का विनर सो कई सारे आंसर आये हैं इस बीच किसी ने लिखा है आंसर लिखा है किसी ने 47 किसी ने लिखा है 725114 थोड़ा प्लीज अच्छा सोनिया ने लिखा है 14 एक दिशाषा है उनुने लिखा है 725114 काशिफा ने लिखा है 47 आंसर भी 2 3 एमडी दिशार ने लिखाए आंसर भी इजी शीवम राज ने लिखाए 725114 अटल ने लिखाए 721114 शीवम राज 725114 अरजुन शाह 725114 काशिफा ने वो समझाया है कि उसने कैसे आंसर किया 7251 और 14 को एड़ कर दिया तो 47 बट काशिफा वो लॉजिक इजी में थोड़ा लग रहे हमें इजी वाले कुषण इजी जैसे इजी को एक शी को लिखा जाता है तो ठीक है स्क्रीन को मैं करता हूं आपने से रोटेट प्रीतम में लिखा है 7711 तुम कहीं सारे आंसर कर चुके हो सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी भी मेरे पास सही जवाब नहीं आया है इस कोशन का मैं बतातू हूं अपने सभी जो भी कुईज में पार्टिपेट कर रहे हैं कि आप सभी में से किसी का भी आंसर अभी तक सही नहीं है आपका जवाब सही होना चाहिए यह बहुत ज़रूरी है तो खुशी राजबर ने आंसर किया है 7715 आईशा ने लिखा है 725114 अंजू ने 725114 725114 तो जात दर स्टूइंट्स का आंसर 725114 और मैं उन सभी स्टूइंट्स को बढ़ा दूं कि आप सभी का आंसर गलत है 725114 इस इनकरेक्ट आंसर अब आईशा ने आंसर लिखा है 7214 चलिए आप लोग जब तक कोशन सॉल करते हैं मैं एक तो सिप मारता हूं चाहिए की वैसे हम लोग बहुत इज़ी इज़ी कोशन पूछते थे तो आप लोग विदिन फ्रेक्शन ऑफ सेकेंड आंसर दे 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 थे थे आँज थोड़ा सा ट्रिकी कोशन पूछ लिया और आप सब फस गए मैं बता दूँ मैंने घ्यान कुछ का घ्यान लिखा हुआ है ताकि आप लोग कॉपी पेश करके आंसर नाग देख सकें ऑनलाइन इसलिए मैंने कोशन को थोड़ा सा एडिट कर दिया है ताकि हो जाए थोड़ा सा टिफिकल्ट अच्छा क्या मैं आंसर बता हूँ अब कॉमेंट करके बताओ कि मैं आंसर बता दूँ क्योंकि तुम सब तो गलत बता रहे हो या तुम्हें टाइम चाहिए और आईशा ने कहा है कि यान कंफर्म है कि 7211 कि शिवम को टाइम चाहिए काशिफा ने अनिकित ने कहा है कि आंसर अभी मत बताओ ओके ठीक है तो मैं बता दूँ अभी तक जितने भी इसनों से आंसर दिया इस मोस्टली ने गलत आंसर दिया है टेक योर टाइम टेक योर टाइम टेक योर टाइम एंड थोड़ा सा लॉजिक लगाओ ध्यान से दिल्शार ने अंसर किया 7715 दिशा शार ने अंसर किया 7715 फिर ये हीरो पंती करके एक राहूल है 725114 राहूल मैं अल्यडी बता चुका हूं कि 725114 इस इंकरेक्ट आंसर पहले तो जितने भी स्ट्वेंट्स अभी अभी लाइफ जुड़े हो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक कर दो शेयर कर दो अगर अगर इफ यूर न्यू तो आर चैनल ग्यान कुछ पर पहली बार आए हो ग्यान कुछ चैनल अपर तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो रेट बेटन दिखराऊगा उसको बस प्रेस करना है और उसके बाद कल से तुमारी बले बले डेली दो बजे क्विज में पाट्स पेट कर सकते हो अंजो अब कहा रही है कि सर बता दो आंसर चलिए ठीक है जानते हैं क्या है आज के क्विज का आंसर अब कुछ इस्ट्रिमेंट्स ने आसर किया है 7715 अच्छा पहले यहां डिस्कुस करते हैं जो E है E E किस पोजिशन पे आता है A B C D E 5 पर A 1 पर तो यह देखो क्या लिखावा है E से हो गया 5 A से हो गया 1 अच्छा उसके बाद S S देखो किस पोजिशन पे आता है S आता है तुम्हारा 19 पर लेकिन यहां तो क्या लिखा हुआ है यहां लिखा हुआ है 19 तो नहीं लिखा हुआ लिखा हुआ है तो क्या लॉजिक रहा होगा सो आइए 15 जॉइन कर चुके हमारी लाइव सेशन को उन सभी से रिक्वेस्ट रहे कि पहले तो आप फटा फट लाइक कर दो हमारे लाइव सेशन को लाइक कर दो एंड शेयर कर दो विथ यॉर फ्रेंड्स और आइए अब ज्यादा और डिले नहीं करते वे क्योंकि आज की वीडियो काफी लंबी हो गई है अच्छा आप तो कमेंट करके बताओ आंसर बता दूं आंसर बता दूं काशिफार एक नए आंसर के साथ आ गई है सो अब क्योंकि क्रिश्णा ने कहा कि सर आंसर बता दो तो चलिए जानते हैं क्या है आज का आंसर और ये रहा आज का आंसर ठीक है ठीक है मैं बता रहूं बता रहूं सब्सक्राइब कर दो और ये रहा आज का आंसर और करेक्ट आंसर है 7713 जहां तक मैं स्क्रोल कर रहा हूं किसी भी इस्ट्रूइंट ने 7713 आंसर नहीं दिया 7713 7715 तक तो आया है हमारे पास आंसर नई नहीं नहीं वेट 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 थोड़ी से यह हो गई है गलती थोड़ी से यहां गलती हो गई है और पंदर लोग जोड़ चुके हैं तो उन सभी से रिक्वेस्ट कि पहले तो लाइक करो और हाँ हमारे पास विनर है आज का हमारे पास है जो आंसर की अभी मैंने शो कर ले थी उसमें थोड़ी सी है मिस्टेक बनाते बद हो गई है एक मिस्टेक हमने एन को 12 ले लिया है और एक्चर में 14 था तो जो करेक्ट आंसर है वो दिया है सबसे पहले खुशी ने खुशी राजबर ने दिया है 7715 होगा आज का आंसर तो यहां मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूं देखो तुमारे सामने ही गलती सुधार रहा हूं मैं गलती से यहां मैं लिख दिया था 12 इसको करना था 14 और यहां आएगा 1 प्लस 4 यह जाएगा 5 और करेक्ट आंसर होगा 7715 तो आओ अब डिस्कुस करते हैं आंसर अच्छा अच्छा बेखो आंसर कर रहा हूं कि अच्छा को कोई कह रहा है कि अच्छा ने दिया एंसर ओके वेट वेट मैं बताता हूं देखो इजी जो था इजी जो पांच पे आता है पांच पोजिशन पर ए फर्स्ट अलफा बैटा यहांनि वन एज जब उननिस पे आता है अब उनिस को देखो कैसे लिखना था उन पे वाई आता है 25 पोजिशन पे तो 2 प्लस 5 7 तो वहां से यह कोड बना था 5 117 ए का 5 ए का 1 एस आता है तुम्हारा 19 पे तो 1 प्लस 9 10 और 10 का 1 प्लस 0 1 और वाई आता है 25 पे तो 2 प्लस 5 7 वैसे ही जो ग्यान है जी आता है 7 पोजिशन पे वाई आता है 25 पे तो 25 में 2 और 5 को add कर देंगे तो 7, तो 77 होगे पहले तो alphabet, उसके बाद A जो है वो first position पे आता है तो 1 और जो N है वो 14th position पे आता है जो कि मैंने पहले गल्टी से 12 लिख रखा था, वो 14th position पे आता है तो 1 प्लस 4 रदेगा 5 तो आज के quiz का जो correct answer है वो है 7715 7715 is the correct answer और आईए अब starting से मैं देखता हूँ कि सबसे पहले किस ने किया था 7715 answer सबसे पहले जो comment किया था वो तो किया था शिवम ने जो की लिखा था 47 which is incorrect उसके बाद जो खुशी है खुशी ने सबसे पहले answer किया है, I think यहाँ पर digital devices का सबसे जादा भरपूर उपियों किया जा रहा है और उन्होंने answer किया है 7715 जो की बिल्कुल सही है जो आज का answer था वो था quiz का 7715, so thank you so much everyone जिन्होंने भी आज के quiz में participate किया, थोड़ा सा difficult question था आज का, tricky question था बट आप सब ही ने काफी time तक इस quiz में बने रहे हैं तो thank you so much so कुछ इस टोन लिख रहे हैं नहीं सर, नहीं सर, हाँ जी मुझे पता है कि आप सभी ने बहुत मैने से यह answer, यह decoding सर, पहले दिशा थी दिशा ने दिया so अरजन शा कह रहे हैं कि सबसे पहले दिशा ने answer किया था so अरजन दिशा ने तो नहीं मैं उपर गया answer देख रहा हूँ अभी सबसे पहले जो answer जो correct answer दिया है वो दिया है खुशी राजबर ने 7715 so मैंने फिर से रीकनफर्म कर लिया है जो यह थे जिनोंने भी comment किया था so खुशी राजबर लिख रही हैं कि easy था question, okay so खुशी जब तुम next time जाओगे मंडे को मैं तुमसे पूर अच्छे से discuss करूँगा और मैं तुमसे तीन और question पूछूँगा coding decoding के and तुम्हें मेरे सामने solve करना पड़ेगा so अच्छा ठीक है थांकी so much for joining for ज्यानकुल जेले क्वेस फिर मिलते हैं कल एक नई topic के साथ वीडियो की link share कर दो पढ़ते रो, खुश रो, टाटा, बाबाई, टेक क्या so आज फिर से हम आ गए हैं आपके लिए एक नया quiz लेकर जो कुछी शन में आपके screen पर होगा so जो भी viewers हैं उन्हें बता दूँ कि ज्यानकुल का एक और channel है ज्यानोपीडिया करके and आप इस channel को भी subscribe कर सकते हैं so hello everyone ज्यानकुल्स ज्यानोपीडिया विन ग्साइडिक प्रीज इस एरीडिया लेडिविन आपके टुड़े इस मैथ पजल्स सुपांच लोग साथ लोग जुड़ चुके हैं इस लाइफ सेशन में और उम्बीद करता हूं कि आप साथों के साथों ने हमारी इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा इन आठ लोग जुड़ चुके हैं सबीको सबीको स्क्रीन कि लेडियो विजिबल है ना इस आठ पार्टिस्पेंट्स जुड़ चुके हैं भी हमारे साथ नो हो गए हैं वेरी गुड़ अरे दस वाओ आज काफी इस्टुएंट्स जॉइन कर रहे हमारे क्विस कॉम्पेटिशन को और मैं बता दूं कि आज का जो टॉपिक है वो है मैथ पॉजल्स जो यहां इमेज लगी है कि आज का कोशन काफी चैलेंजिग होने वाला है क्योंकि थंड में तो प्लीज मैं जितने भी ओडियंस जितने भी व्यूवर्स हैं उनसे रिक्वेश्ट कर रहा हूं कि प्लीज यह जो वीडियो है इसके लिंक अपने फ्रेंड्स के शेयर करें वाट्स अप स्टेटस पे लगा हैं अगर आप किसी स्कूल कॉलेज इसके ग्रोप में है या आपके फिरेंड्स का कोई ग्रॉप है उस ग्रॉप पे शेयर करें और जदद जदद स्टूडंस को एंकरेज करें कि वह ग्यानकुच के डेले क्कुस्त कम्पेटिशन में पार्टिपीट करें कि कूछ और भी कुछ कुछ ग्रॉप्स में शेयर कर अभी तक 12 स्टूइंट जोई घर चुकें अँपीड है क्या है कि आज स्टूइंट करें हैं। लोग आज करेंगे हम आज गोबिए और कोई भी टॉपिक पे पर कोई पचने से पहले, हम भी ट पूपिक से रिटे आप सभी से पूछें सो आईए पहले डिस्कुस करते हैं कुछ प्रैक्टिस कोश्चिंज और उसके बाद आएगा आपके लिए आज का में कोश्चिंज तो अगेन हेलो एवरिवन जो भी लाइव सेश्चन में जोड़े हो आप सभी को स्क्रीन क्लिरली विजिबल है ना तो काशिफा ने लिखाया यहई अंकीत कुमार शर्मार ने लिखायए यस खुष्बु कुमारी ने लिखाये सर्क कोस्टार diffुड समझके आपको मुझे बताना है कि इन options में से कौन सा option correct है so two digits में number of viewers हमारे जोड़ चुके है so उन सभी viewers से request है कि आप तुरंत वीडियो लाइक करें share करें and comment करके बताएं कि इस question का answer क्या होगा basically it is a practice question which number will replace the question mark यहां आपको दिख रहा है एक star और हर star के vertices पे लिखे हुए numbers उनके head पे numbers लिखे हुए है 4, 11, 3, 5, 1 and बीच में लिखा हुए 16 वैसे ही इस वाले में लिखा हुए 9, 9, 6, 14, 8 बीच में लिखा हुए 18 इस वाले में 6, 3, 12, 7, 12 बीच में है question mark अब आपको comment करके बताना है कि जो third star है उसके center में वो जो circle है वहां पे कौन सा number आएगा is it 12, 13, 14, 15, or 16 so these are the options A, B, C, D and E are the options one of these options इन में से एक option है correct आपको comment करके बताना है कि कौन सा option है correct so around 20 likes हो चुके हमारी आज की like session में हुई है तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अपने health का ध्यान रख रहे होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं इसलिए हमने आज का टॉपिक math puzzles लिखा so that जादे जादा ओर्डियंस पार्टिस्पेट कर सके so जो students नए हैं जो अभी life session में नए जुड़े हैं उन्हें बता दूँ कि आज का topic था यह है math puzzles and starting में पहले हम करेंगे दो practice question and फिर आएगा आज का competition वाला question यानि आज का main question so काशिफा ने answer किया है 14, खुशिबू ने answer किया 14, अंकित कुमार शर्मा ने answer किया 16, पुष्णा ने answer किया 15 so question which number will replace the question mark so around 13 students join कर चुके इस live session में तो thank you so much to all those participants जो याद से दुपहर दो बजे ग्यान कुंच के channel पर आते हैं and quiz competition में participate करते हैं we really appreciate your efforts and please इसे ही quiz में participate करते रहें यह जो pandemic है इस pandemic चक्कर में school life हमारी काफी effect हुई है लेकिन मैं बता दूँ बच्चों अगर आप school नहीं जा रहे और आप घर पे रहके online study कर रहे हैं तो वैसे तो यह बहुत difficult है बट अभी के लिए सिर्फ हमारे आपस यही चॉइस है कि हम लोग online जितना से जादा जितना जादा benefit उठा सके उठा लें साथ जग्यान कुछ पर हमने क्या देखा कि बच्चे online class से जादा जॉइन नहीं करते और उसी रीजन से हमने कुछ initiatives लिए कि हम लोग वर्कशिट्स बना रहे हैं ग्यान कुछ पर बच्चों के लिए 9, 10, 11, 12 बच्चों के लिए हम लोग daily quiz questions लेकर आ रहे हैं ताकि हम बच्चों को engage रख सके उनका time utilize कर सके तो अनकेत gaming ने कुछ कोई answer retart कर दिया उन्होंने उन्होंने लिखकर delete कर दिया मसरूर आलम ने answer लिखा है 14 काशीफा 14 सो आईए जानते हैं अब इस question का answer क्या होगा मैं थोड़ा logic describe कर देता हूँ सो जो logic है इस question में यह लग रहा है कि यह जो star के नीचे वाले दो number है 11 and 4 आपको इन दोनों को करना है plus तो यह हो जाता है 15 15 और उसमें यह लग नंबर भी जोड़ देना है तो 11 जमा चार 15 जमा पांच 20 हो गया यानि 20 और जो side में numbers लिखे हुए 1 और 3 इनके sum को minus कर देना है यानि इन दोनों का sum कितना होता है 4 तो इन तीनों का sum होता है 20 और इन दोनों का sum होता है 4 तो 20 minus 4 तो 24 नंबर बन जाएगा which is 16 वैसे यह बात हैं इस वाले question पे तो यहाँ पर है 9 और 9 और यह 14 9 plus 9 18 18 plus 14 18 plus 14 कितना होगा 32 and 32 में से जब आप minus करेंगे 14 sorry कुछ गलत बोल दिया मैंने तो 9 plus 9 है 9 plus 9 कितना होगा 18 ठीक है यह तो ऐसे समझ लो देखो 9 plus 9 18 हो गया और यह 14 है ठीक है and इन दोनों का सम भी 14 है तो जब minus करोगे तो 14 से 14 तो cancel हो जाएगा सिर्फ क्या बचेगा 18 तो center पे आएगा 18 same logic जब यहाँ लगाओगे तो इस question का answer 12 plus 3 15 15 plus 2 27 and 27 minus 13 इन दोनों का सम तो answer है C इस question का correct answer है C which is 14 तो जिन भी students ने 14 आशर किया था उनका answer बिल्कुल सही है मैं बता देता हूँ कि किसके student ने 14 आशर किया था तो खुश्वु कुमारी काशिफा मसरुड आलम श्रीवाम राज और दिशा शाह आप सभी के answer सही है इस practice question के और यह है इसका answer होगा 14 तो आएए अब बढ़ते हैं अगले practice question की तरफ जो की है यह अब इसका answer बताओ so मैं तुम्हें 30 seconds का time दे रहा हूँ so after 30 seconds I'll start explaining you कि इस question का क्या answer होगा और अगर आपको थुड़ा और time चाहिए होगा तो हम लोग time भी देंगे आपको so question again वही है which number will replace the question mark which number will replace the question mark 5, 2, 7, 4, 2, 6, 3, 2, question mark so answer sign लग गए इस question के फटावर्ट सबसे पहले अखिलेश ने इसका answer किया है 5 दिशाशा ने इसका answer किया है 5 गेमिंग विद कृष्णा ने इसका answer किया है 5 काशिफा परवीन ने answer किया 5 पायल भार्दवाज ने answer किया 5 अनिता देवी ने answer किया 5 so most of the students ने इस question का answer किया है 5 तो यह सही है या गलत है यह अभी थोड़े देर में जानेंगे उससे पहले बहुत अच्छा लग रहा है आप सभी स्टूडेंट्स बच्चे या जो भी ग्राजुशन वाले हैं या सीनियर्स हैं जो भी है आप सभी एक्टिवली पार्ट्सपेट कर रहें इस कॉम्पेटिश तो अराउंड 16 स्टूडेंट ने जॉइन कर लिया है हमारा आज का लाइक सेशन में उन सभी इसको बता दूँ कि अभी हम लोग कर रहे हैं प्राक्टिस कोशन डिसकर्स और आफ्टर इस प्राक्टिस कोशन आएगा आज का में कोशन जुड़े रहें अगर आपने अभी त एंड 11 12 13 14 अराउंड 14 स्टूडेंट ने इस कोशन का आंसर कमेंट किया है 5 तो ऑबियसली अगर 14 स्टूडेंट्स हमारे जोकी ज्यानकुंज के या जीजे कलोनी पवाना के स्टूडेंट्स हैं अगर उन सभी का मानना है कि इस कोशन का आंसर 5 होना चाहिए तो आइधेंग कि 5 ही इसका करेक्ट आंसर है आईए थोड़ा लॉजिक के तरफ जाते हैं और कोशन का लॉजिक समझने कोशिश करते हैं तो कोई वैसे कमेंट करके मुझे लॉजिक समझने कोशिश करेगा वैसे सत्यम राज भी आया है उन्होंने वन आंसर किया है सत्यम ने इस कोशन का आ कि इस question का answer 5 होना चाहिए sir only plus कर दीजिए so अखिल कह रहे हैं कि इन्हें plus करना है plus करके तो नहीं हो रहा अखिलेश ऐसा तो नहीं हो रहा इस question में आए जानते हैं logic क्या है इस question के पीछे so जैसा आप देख रहे हैं 5 and 3 यानि जो फर्स एक्चल में इसे पोलते हैं rows row 1, row 2, row 3 यानि पहली पंक्ती, दूसरी पंक्ती, तीसरी पंक्ती अगर आप पहली पंक्ती में तीसरी पंक्ती यानि row 1 and row 3 को जोड़ कर यानि 5 को और 3 को जोड़ कर आधा कर देंगे तो आएगा बीच वाला नंबर देखिए 5 प्लस 3 8 8 डिवाइड बाइ 2 4 correct है अब आते हैं आगे 2 प्लस 2 4 4 डिवाइड बाइ 2 2 तो वैसे ही उसी लॉजिक को हम लोग फिर से इस कोशे में लगाते हैं तो 7 में मैं क्या प्लस करूँ और उसको 2 से डिवाइड करूँ कि 6 हो जाए तो 7 में हमें प्लस करना पड़ेगा 5 and 7 प्लस 5 होता है 12 and when 12 डिवाइड बाइ 2 हमारा आंसर आएगा 6 तो इस कोशेन का के लिए हमने आप्शन दे रखे थे 6, 8, 4, 5, and 1 and जो correct आंसर है वो है वो है 5 तो दो practice question थे दोनो practice question हम लोग solve कर चुके हैं तो अब आता है आज का actual question जो कि competition का होगा तो सभी line पे बने रहो अब मैं पूछने वाला हूँ आपसे आज का main question यानि दो practice question होगा is done काफी बच्चों ने expression शेयर करी है अकाशिफा ने कहा है कि 5 plus 2 7 4 plus 2 6 3 plus 2 5 प्रेंका कुमारी ने answer लिखा है 5 अनिकेद gaming 5 plus 2 is equal to 7 gaming with Krishna ने भी explanation भेजी है अनिकेद ने explanation भेजी है बहुत अच्छा लग रहा है कि आप सभी explanation भी भेज रहे है तो काफी improvement है जब से हमने quiz commission start के काफी बच्चे quiz में रूची रहने लग गया यही हमारा motive था ग्यानकुल जेली quiz start करने का तो 15 के 15 students प्लीज जुड़े रहना क्योंकि अब मैं पूछने वाला हूँ आज का main question जो की होगा competition वाला question तो पहले तो please video को like कर दो please video को like and share कर दो हमें बहुत जादा views दुआओं की likes की share की subscribers की watch arts की ज़रुत है so अगर आप सभी ने हमारी video like कर दी है so जैसे मैं देख रहा हूँ कि around 21 likes likes हो चुके हमारी video पर अगर मुझे पता है कि अभी भी कुछ बच्चे लाइफ जोड़े हैं लेकिन उने हमारी video को like नहीं किया तो जैसे मेरे को like जैसे 22 है जैसे 24 हो जाएगा अगर number of likes 24 पहुच गए मैं मेरे screen पर आजएगा आज का main question तो if you haven't liked our video so please like कर दो जैसे like 24 likes हो जाएगे मैं screen पर ले आऊंगा आज का question so math puzzle में क्या करना होता है हमें likes sorry likes कह रहा हूँ हमें numbers का pattern समझना पड़ता है कि क्या sum करके क्या subtract करके हम लोग question लेके आ सकते हैं पस एक like दूर है हम लोग सिर्फ एक like दूर है और 18 viewers जोड़ चुके हैं हमारे session में तो thank you so much जो भी हमारे like session में जोड़े हो अब मैं पूछने वाला हूँ आज का main question जो कि होगा quiz का ग्यानोपेडिया win exciting prizes वाला main question तो सिर्फ एक like दूर है हम लोग जो भी अभी जोड़े हो प्लीज पहले वीडियो को like कर दो ताकि मैं main question पूछ सकूँ 23 likes हो चुके हमारे वीडियो पे 23 likes हो चुके है 24 like होते ही मैं screen पे ले आऊंगा आज का main question so around 18-17 students ने join कर लिया है हमारा आज का session so practice question क्या था which number will replace the question mark reason क्या था 5 plus 3 8 divided by 2 4 2 plus 2 4 4 divided by 2 sorry 4 divided by 2 2 7 plus 5 12 12 divided by 2 6 ठीक है चलो ठीक है अब हम पूछते हैं आज का main question तो अगर आप अभी live जुड़े हो तो please like करतो हमारे वीडियो को मैंने ये कहा था कि जैसे 24 likes हो जाएंगे हम और यहाँ पे 24 likes हो चुछे हैं और यह रहा आपके screen पे आज का question which number will replace the question mark and क्योंकि आप जाते हैं ग्यान कुछ वाले बहुत दिमाह लगाते हैं ट्रिकी कर देते हैं question को तो हमने इस question के लिए options हटा दिये हैं आप सभी के लिए तो which number will replace the question mark है आज का question आपको मुझे comment करके बताना है कि इस question का क्या होगा answer जो भी student सबसे पहले comment करेगा सबसे पहले answer देगा वो होगा हमारा आज का winner अनिकेत ने लिखा है answer अनिकेत ने ये answer कब लिखा है अच्छा 24 likes हो गए अनिकेत अखिलेश ने लिखा है हो गए 10 answers लिख रहे है अनिकेत ने 10 लिखा है भगत ने 10 लिखा है अनिकेत अबने अभीन answer लिखा है 10 18 students ने live session जोइन किया हुआ है तो मैं expert करता हूँ कि around 18 answers तो हमें receive होंगे इस question के तो देखते हैं कितने students इसका correct answer दे पाते हैं थोड़ा सा tricky है थोड़ा सा tricky है अगर आप थोड़ा सा basic अगर आपको basic math भी आती है तो भी आप ये question solve कर सकते हैं row 1 में है 268 row 2 में है 373 row 3 में है 64 question mark आपको comment करके बताना है कि इस question का answer क्या होगा सो कई सारे students answer लिख रहे हैं 10 सो भगत दास ने भी लिखा है 10 होगा अनिकेत ने तो 10 लिख दिया था gaming with Krishna ने लिखा है कि 10 answer होगा md use of free fire 10 answer मसरूर आलम 10 काशिफा 10 बट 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 मुझे लग रहा है कि 10 answer गलत है 10 answer गलत है please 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 आप question को फिर से ध्यान से देखें तो around 18 students ने puzzle जॉइन कर रखा है मैं उन सभी से request करूँगा जो अभी आये हैं अगर आप logic लगा रहें तो logic लगा ही लगाएं साथ में जो thumbs up वाला बटन है उस पे भी मोहर लगा दें उसको भी click कर दें ताकि likes का column भी हमारा बढ़े सत्यम राज ने कहा की answer होगा 12 यूसफ अब answer बोल रहे हैं 5 शिवम राज 11 मैं बता दू बच्चों की आप सभी के answers गलत हैं अगर कोई इस्टों जैसे जातर answer बच्चों ने 10 लिखा है तो अगर आप 10 explain कर सकते हूँ अनिकेद आपने answer delete कर दिया तो मैं बता दूँ कि अब आपका जो भी answer होगा वो consider नहीं किया जाएगा MD यूसफ ने अब answer किया 2 जो कि आपका मिख्यास से दूसर या तीसरा attempt है Sir सारे qualified ok हाँ तो हम लोग chance देंगे अखिलेश please थोड़ा सा logic लगाओ थोड़ा सा logic लगाओ question थोड़ा सा tricky है हमने इसलिए दो practice question रखे थे ताकि आप लोग थोड़ा समझ सकें कि tricky ये जो questions होते हैं ये number puzzles वाले इनको कैसे solve किया जाता है तो आज का सो जो students अभी जुड़े हैं उनको भी मैं स्वागत करता हूँ ग्यान कुंज डेली quiz competition में तो मैं बता दूँ अभी तक किसी students ने correct जवाब नहीं दिया इस question का क्या होगा correct जवाब क्या होगा correct जवाब जल्दी बताओ जल्दी so सर लॉजिक बारिश के मज़े ले रहा है ओके फर्जाना ने लिखा है फोर अखिल कुमार ने लिखा है हो गए कौलिव अच्छा एमडी युसुफ ने लिखा है टू सत्याम राज ने लिखा है ट्वेल्फ मॉहमब युसुफ ने फाइफ शिवम राज ने इलेवन काशिफा परवीन टैन मॉस्ट इस्ट्वेंट से टैन आंसर लिखा है और कुछ इस्ट्वेंट से टैन आंसर को डिलीट कर दिया तो मैं बता दू टैन अभी तक और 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 अब जो स्क्रीन पे मुझे नंबर लिख रहे तो अब मैं बता दू कि अभी तक अभी तक हमारे पास जो ज़वाब हमें चाहिए वो हमें दिख नहीं रहा अन्कित कुमाब शर्मा, अंकित कुमार शर्मा, अन्कित कुमार शर्मा एक नए आंसर के साथ आय और उनने आंसर किया है वन प्रियंका कुमारी ने आंसर किया है टू सो अराउंड 18 स्टुएंट जोड़े हुएं लेकिन में पास अभी तक 18 आंसर्स नहीं आए और इसी के साथ हो गए 19 व्यूज हमारे इस लाइफ सेशन में तो प्लीज जोबी अभी जोड़े हो प्लीज वेले वीडियो को लाइक कर दो हैपी विकेंड एवरिवन बारिश हो रही है घर पे रहो सुरक्षित रहो एक दुसरा ख्याल दखो हमारे क्विस कॉम्शन में पार्ट्स पेट करो उसे शेयर करो हमारे सब्सक्राइबर्स बढ़ाओ घर बैठे बैठे सो जो भी लाइफ जोड़े हैं मैंने बता दूँ कि हमारा ये मुटिव है कि जो ग्यानकुल्ज जेले क्विस है ये कोने कोने तक पहुचे करें तो उसके लिए क्या करना है उसके लिए आप सभी को अपने फ्रेंट्स को मनाना है कि हमारे चैनल पर आए हमारे लाइव वीडियो का पार्ट बने और ग्यानकुल्ज जेले क्विस कॉम्विशन में पार्ट्स पेट करें कैसे करेंगे बताओ बताओ कैसे करेंगे अगे नए आंसर के साथ आई है जीरो अखिल कुमार नाइन गेमिंग विद क्रिश्ना एइट इस दी आंसर तो कृष्णा पर तुम्हें बिला दूँ 8 is the incorrect answer 8 answer नहीं है अकिलेश 9 answer नहीं है शीवमराज 8 answer नहीं है 8 भी incorrect है So around 23 students join हो चुके हैं लाइब सेशन में तो उन 23 के 23 students से request है कि अगर आप में से कोई भी ग्यान कुझ की चैनल पे नया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो बिना सब्सक्राइब किये मत जाना पाप चड़ेगा अगर math quiz में तुम participate कर रहे हो और जिस चैनल पे कर रहे हो उस चैनल को तुमने subscribe नहीं कर रखा तो पाप चड़ेगा So math is a very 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 important subject बहुत ही जरूरी है बहुत जरूरी है So which number will replace the question mark है हमारे आज के quiz का main question स्क्रीन पे दिख रहे होंगे आपको Numbers पहली row में है 268 दूसी row में है 373 तिसरी row में है 64 question mark अभी तक हमें answers नहीं मिल पारा सही से कई सारे students बार बार answer लिख रहे हैं अंकित कुमार शर्मा अंकित कुमार शर्मा भी अब answer change कर रहे हैं देखो मैंने अभी वैसे ये भी नहीं कहा कि मेरे पास answer नहीं आया है हो सकता है कि उपर जितने नहीं comment किया उनमें से किसी का answer सही हो तो बाबुला मोरे ने 8 लिखा है अखिल कुमार 6 शिवम राज सर पांच मिनट वेट तो शिवम कह रहे हैं कि थोड़ा वेट करो और मैं answer ले के आता हूँ शिवम पंडित अभी आ चुके हैं उन्होंने 0 comment किया है तो प्लीज दोस्तों अगर आप ग्यानकुंच के चैनल पे नए हैं अगर आपने पहली बार quiz competition ने participate किया है तो आप सभी से अनुरोध है, request है humble request है फ्रम ग्यानकुंच टीम कि प्लीज हमारा YouTube चैनल ग्यानकुंच subscribe कर दें हम इस चैनल पर डेली लाते हैं आपके लिए quiz competition and हम इसको करेंगे continue और मैं बता दूँ जिन भी students ने last के कुछ quizzes में pandemic हमें ग्यानकुंच center को online करना पड़ा है offline students अभी ज़्यादा ग्यानकुंच पर आते नहीं है and हम really चाहते हैं कि जो बच्चे हमारा ग्यानकुंच daily quiz competition में जीते हैं उन्हें हम ग्यानकुंच पर बुलाएं उन्हें reward दें and उनके साथ दो चार बाते करें उनसे reasons पूछें कि reasoning के questions पूछें उनसे discuss करें कि उन्होंने वो answer कैसे solve कि कैसे solve किया तब ही हमारे competition करवाने का जो main motive है वो पूरा हुपाएगा तो जितने भी instruments पिछले quiz में जीते हैं उन्हें सभी को मैं बैदा दूँ आप सभी को prizes मिलेंगे काशिवा परवीन 5, काशिवा 4, काशिवा 3, अरे काशिवा कितने answers कर रही हो तुम काशिवा 2, काशिवा ने सारे digits answer कर दिये अच्छा चलो ठीक है, अब और time चाहिए या answer बताऊ तो comment करके बताओ कि तुम्हें और time चाहिए कि मैं answer बता दूँ so options तो नहीं है इस question में, लेकिन चलो ठीक है, थोड़ा सा hint देते है hint यह है, कि answer single digit में होगा, answer single digit में होगा, यानि 0 से लेके 9 तक के बीच में answer है so शिवा हम कह रहे हैं कि 16, 13, 10 which applicable, यह इन्होंने क्या लिखा समझ में यह बताओ sir तो कुछ students बोलतने की answers बता दो, तो चलो ठीक है, थोड़ा सा explanation स्टार्ट करते है I think तुम सभी बच्चों ने, तुम सभी ने, जब तुम और चोटे थे, तो प्लस माइनस करना तो सीखा होगा तो तीन अंकों की संख्या को कैसे जोड़ते हैं इस question के सबसे बड़ा हिंट यह है, कि तीन अंकों की संख्या को कैसे जोड़ते हैं So, Gaming with Krishna is saying कि one is the final answer बाबुलाल मोरे 7, मसरूर आलम 2, सुमित कुमार 3, खुशी राजबर 7, अंकित कुमार शर्मा बाबर 1 लिख रहे हैं So, Gaming with Krishna ने बिलकुल सही, Krishna बिलकुल सही experience किया है तुमने तो जैसे मैंने भी हिंट दिया था, कि आप किसी 3-digit number को कैसे add करते हैं तो आपको करना क्या था, कि यह जो first row है, इसको आप समझ लो कि यह 3 अंकों की संख्या है जानी 268, 268, और जो नीचे वाला row है, यह भी एक 3 अंकों की संख्या है 373, 373, इन दोनों को जोड़ दो, जब हम इन दोनों को जोड़ेंगे, तो answer क्या आएगा? answer आएगा 641, देखो, 8 जमा 3, 11, 11 का 1, हासिल लगा 1, 7 जमा 6, 13 जमा 1, 14, 14 का 4, हासिल लगा 1, तो 2 एक 3, जमा 3, 6 तो करना क्या था इस question में? यह जो question है, यह थी 3 अंकों की संख्या, यह भी थी 3 अंकों की संख्या, जब दोनों को जोड़ोगे, तो answer आएगा 641, तो यहाँ पर question mark में आना था 1, तो मैं बता दूँ कि जो अंकित कुमार शर्मा है, उन्होंने सबसे पहले answer किया था, आज के quiz का, तो आज के quiz competition के winner है, अंकित कुमार शर्मा, तो जो भी अंकित कुमार शर्मा, I think वो कौन से अंकित हैं, वो please मुझे WhatsApp पे, या अलग से जब यह competition में बंद कर दूँ, आज का जब वीडियो में session end कर दूँ, तो आप comment करके बता देना कि आपका क्या नाम है, आप कहां से हैं, तो आज के quiz का जो winner है, वो है अंकित कुमार शर्मा, क्योंकि उन्होंने सबसे पहले one लिखा था, सबसे पहले one answer अंकित कुमार शर्मा ने दिया था, तो मैं फिर से logic बता देता हूँ, one था, one था आज के quiz का answer, explanation क्या है, जो आपको read each row of three numbers as a three digit number and add the top row value to the middle row to give the result written in the bottom row तो आपको row one and row two को जोड़ना था, दोनों rows को जोडने के बाद, जो answer आता है, वो आएगा 641, तो यहां आना था one, तो correct answer है one, तो comment करके बता हो कि कैसा लगा आपको आज का question, तो चांसर का कहना है था, की ही new the answer, तो चांसर आप तो team के part हैं, आप तो ग्यानकुंज के जान तो आपको तो answer के आपको question भी पता है, आपको कल आने वाले questions भी पता है, ग्यानकुंज पर क्या क्या initiatives आने वाले हैं, वो भी आपको पता है, उन्होंने answer change भी किया है, तो दिशा की complaint आईए, यहां पर कि आंकित कुमार शर्मा ने कुछ answer change किये हैं, तो दिशा उसको भी consider क किया जाएगा, लेकिन issue यह है कि आज के question में जादातर students ने answer बार बार change किये हैं, इसलिए मैंने consider किया, अगर मैं उस logic से जाओं कि उन्होंने answer change किये, फिर तो आज की competition का कोई भी winner नहीं होगा, उन्होंने answer change भी किया है, फिर मुझे price देते, इसलिए answer नहीं किया, अच्छ तो यहाँ पर कृष्णा की complaint आई है कि अंकित ने answer change किया है, तो see, कृष्णा और दिशा, competition करवाने का motive हमारा यह नहीं है, कि हम knowledge की भी बात है, knowledge की भी बात होती है, देखो, अंकित ने starting में अगर तुम देखोगे, तो कई बार one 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 answer किया, और मैंने किसी को explain नहीं किया, औ बार बार बोल रहा था कि अभी भी answer नहीं है, अभी भी answer नहीं है, तो कोई भी student confused है जाएगा, तो उस confusion को दूर करने के लिए, उस confusion को दूर करने के लिए, हमने यह सोचा कि कोई बात ही अगर आज बच्चे multiple times भी answer देते हैं, तो हम लोग winner उसको declare करेंगे, जिसने correct answer दिया के बाद comment करेंगे जरूर बताना कि आपको आज का quiz commission कैसे लगा, अगर आप अपने हमारे YouTube चैनल पे नहीं है तो please subscribe कर दें, अगर अभी भी आपने YouTube चैनल हमारा like subscribe नहीं कर रखा, अगर यह video like नहीं कर रखी तो पहले like करें और फिर इस video को छोड़ के कहीं जाएं, तो सभी अपना ख्याल रखें, ठंड बहुत है, ध्यान रखें, चलिए बाई बाई टैटा टेक केर, अगर पे बनाए गाजर कलवा और मैं वही खाने जा रहा हूं, बाई